शिमारू के नई वडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें अब डिमारू के लिए और दे कीजिए और दे कीजिए और बेल आइकन कीजिए और एकन कीजिए और न भूलें लो बॉलो भी दो हजार रुपए शांति देवी रहीम भाई जी इनकी बेटे की शादी के लिए लो माई भखवान करे प्रेन बाबु सदा बने रहे मुझ बिद्वा का कल्यान हो गया थीक हाजी सहाप रहीम भाई जी इनके मदर्से के लिए इन्हें दस हदार रुपी दीजिए जी बेहतर लीजे जनाब शुक्रिया अल्ला सलामत रखे प्रेम बाबु के फरिष्टा है फरिष्टा मन्शी जी आज उनके दीदार नहीं होंगे क्या लीजे मालिक आगए आपके लिस्ट के मुताबिक सिर्फ छे लोग बाकी है मेवालाल जी साहिब इनके मकान की मरमत के लिए इन्हें चार हदार रुपी दीजिए मलिक आप खुद ही दे दीजिए अपने हाथों से भगवान आपको और तरक्की दे आप महान है हम गरीबों पर आपकी छाओं सदा बनी रहे हमारे घराने पर बस यही क्रिपा बनी रहे भगवान गरीबों की दुआएं मिलती रहे तेरा लाख लाख शुकर है सब कुछ दिया है तुने धन के साथ मन का चैन भी तो हीरे जैसे बेटे एक सुशील बेटी मा बाबुजी कहा है आप लोग जल्दी आएए प्लीज क्या बात है बेटी सबसे अच्छी कवीता के लिए उजाला वीकली का वाशिक पुरुसकार उन्हें मिला है देखे बाबुजी वो उजाला पुरुसकार विजे नहीं चीता है जी हाँ देखो ना अभी पड़ाई खतम भी नहीं की और नाम कमाना शुरू किया आमारे विजे नहीं नाम क्यों नहीं कमाएगा मालिक आखिर बेटा किसका है और बबवा किसका है मुन्शी जी हमारा उसे बच्पन में इन कंदों पर हमने बहुत सवारी करवाई है चुक चुक जीओ मेरे लाल बड़े भाई की छाओं तले तुम भी पुनावे पढ़ रहे हो बेटे वो इतना नाम कमाने लगा है तुम भी कुछ करके दिखाओ अभी करके दिखाता हूं गिरी नहीं सकता शर्ट जीत कर बताऊंगा लगाव आग अरे इससे पहले कई क्या जा लुद के लिए कर देखा निकार आगा कर दो ऐसे सब्सक्राइब करने के दिखान पर फितिति वो होज तुम ने कि तुम ने जुरद कैसे की मैंतर सिर्फ सवारी तो सभी है जुर्ण तो इस घदे ने किया यहाँ पर कोई घदी रही थी क्या शटप यू रास्कल रसकल रसकल नी बोला रासकल रसकल नी बोला मैं एक शरीक बर का लटका हूं वह तो मैंने एक शर्ट लगाई थी और शच्र जितने के लिए माई इस घदे पर बैड़ गया और तुम घ अब तो सबक सिखाने के बाद ही जाने देंगे इस देश की पुरानी परंपरा है गल्स कि घदे सवार का मुझ काला करके जुलूस निकाला चाहता है लालीता इस सूर्मा के लिए मैं अभी कालिस लेके आती हूँ अबे ओय घदे जनान खाने से मुझ काला करवा के निकलवाएगा क्या है मर्द होनी की कुछ तो हन रख चल रभी आज तेरी पसंती यही है आज तो बच कया वो बदमाश फिर कहीं दिखे यह कॉले स्टूरिंग है लाली ते इसका आइडेंटिटी कार गिर गया फर्गुसन कॉलेज रवी वर्मा वाँ यह आस्मान को लात मार रहे हो भाईया या गरदन मोटी कर रहे हूं चप ऐसा लगा जैसे कोई नई कविता त इसे पैजूर ॉसे पैजर कोना गया मैं ऑच्राव रहां स्पी निया से वह थी रहते हैं तो आपना ड़ल लिफंड कर दूत डूति वह हैं क्योंones आपके चोर बदन का एक फोटो लेना था मुझे चोर बदन? हाँ हाँ क्या है कि आपका कुपा बदन तो सभी देखते है ना अब मैं आपका चोर बदन दिखाऊंगी दुनिया को यह घर में घुशते ही क्या अंटिशन गोलने लगी कौनों तुम मैं उजाला वीकली से आपका इंटरव्यू लेने आई हूँ तो कहिए ना उजाला वीकली से इंटरव्यू के लिए आई हैं आप आपके दूसरे तस्विर भी खीज़ दूगी ठीक है ना लेकिन आप ये इंटरव्यू मत रोकिये प्लीज अच्छा तो ये हैं दुनिया के मश्यूर हीरे आबनू टाइमंड जी हा प्रेम बाबू ये हीरे कभी शाह इरान के पास थे अब हमारे आका शेक जुमेरा की मिलकियत हैं प्रेम बाबू आप खासुर खास जोहरी है कारी-गरी का तारिफ अबर मुलक तक पहुंचा ये तो उपर वाले की दया है शेक साब आपके लिए मैंने कुछ खास डिजाइंस चुने हैं देख लीजिए प्रेम बाबू ये दस करोड के हिरे हैं दुनिया भर के गैंक स्ट्रस की नजर इन पर है आप फिकर मत कीजिए अपनी दुकान तक पहुंचाने के लिए आर्म गार्ट स बात्लेर में है जस्ट में रात्लेरो, मैं देख अव**** जुमेरा के शेख ने हमारा डिजाइन पसंद कर लिया मुंशी जी मैंने उनको जबान दी है कि आप नूर डाइमंड्स का हार एक मेने में तयार हो जाएगा अजी तीन हफ़ते में होगा मालिक आपकी जबान खाली नहीं जाने देगा इस से वसल सेट जी हवल्दार पूछते रुके यह जाएं बस एक मिनिट मैं खूद आता हूं धन्यवाद देने के लिए जी अगारा है अब उस तिजोरी की दुसरी चावी बनवाली है शेजी शाबाश मुच्छी जी शाबाश जी पचास हजार परे पेश की आप बाकी के साड़े साथ लाक रुपए अब नूर हीरे हाथ लगने के बाद लेकिन सेजी कहीं मेरे हाथों में हतकड़े न लग जाए दरो मत मुंशी जी दरो मत ऐसी चाल चलूँगा ऐसी चाल चलूगा कि चोरी का इसाम तुम्हारे प्रेम बाबू पर ही लगेगा उस थर्मात्मा के बच्चे से मुझे पुराना हिसाब चुकाना है थोड़ा धरंदासेट काओ दुरलबाद दुरलबाद क्या इतनी जल्दी उपर चले के क्या जी नहीं नीचे हूँ आपके सथकार के लिए अरे कंभक्त बल बजाई होती है आते ही गलाप आदना शुरू तुम्हारते हैं और दूसरों की तुम्हारे साथ यह जोकर को नहीं है काम का आदमी है काम का दुबई से आता है हां तु चलो उस कमरे में आओ चलो इधर देख सेट वाह सेट सोने का भाव बढ़ गया है देखो दुरलब तुम्हारा मेरे लेंदेन बहुत पराना है चूना मत लगाओ चूना तो तुम लगाते हो सेट नाम के और धरम के दास और करम के पूरे शैतान ओ खामोश दाम बात में तेह कर लेंगे पहले मेरी बात कान खोल कर सुन इंडिया में आप नूर डायमंड्स का सौदा करना बड़ा मुश्कल होगा और खतरनाक भी अब नूर ही रहे वो तो इस दुनिया में हतोड़ा है सेट हतोड़ा तुमने कहां से लपक लिए वो सब छोड़ो समझो कि मेरे कभजे में आ चुके हैं अब फॉरन में उनके लि अब यही है वो लड़की गल्स होसल में रहती है सेट धरमदास की बेटी ललिता अज यही है हाँ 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 जाल दो इसे गाड़ी के अंदर चोड़ो मुझे और यह पच्छा लुझे लुझे. यहां तुमारा अम्रित कुंड कहा यह वटू पपीदा मेरा मतलब ललीता आउ कर दो किक एंड नौ तरन अराउंड एंड जंप एंड डाउंड एंड एंड साइड और स्टार्ट पाई जोड़ी पाई गई नाई पाई ले ले तपी राया ले का चीखनी पूर्गी बुगुंदी या मागे लाग लास्का कास्या नालाइक बिश्ड़ की रे मदान कुप चिलकोने ओची ओची ना अ ले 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 लहालीता ले लुटा बच्छाओ अ आ बे सलाम तक्ड़ान आशू करे चे आशू अशू आममा केबरे डांस करेंच आशू सलम लगत्या दीके आज कौन सा टैटल देला रैंबो आपने बचा लिया फरना वो गुंडे मुझे किड्नाप करकी ही छोड़ते अगर मैं आप जैसे लड़की को किड्नाप करूं तो साथ चलनों तक नहीं छोड़ूंगा मजाग छोड़िये समझ में नहीं आता मैं मैं किस तर आपका शुक्रिया आदा करूं शुक्रिया पेमेंट का है एक चटपटा सा तरीका मेरे पास मगर बाद में बताऊंगा पिलाल आपके चैरे पर जुल्फे बिखरी हुई है और सड़क पर किताब हैं आप इन्हें समेटी मैं उन्हें समेटता हूँ अच्छा किस एंड टैल यह लिजे थांक यू वैलकम हां एक और किताब थी कौन सी इंग्लेश नाम कहीं भी नजर नहीं आती आखिर कहां चली गई आखो बैतने में ढूंड लूँगा बस नाम बता दीजे मुझे एक बार उस किताब का मेरी सहली ने दी थी पढ़ने के लिए अजी पता तो लगे कि आज कल की लड़किया कौन सा सबब पढ़ रही है थोड़ा बहुत आपके साथ हम भी सीख लेंगे बस नाम बता दीजे मुझे किताब का नाम इस वक्त मुझे याद नहीं आ रहा याद तो है मगर आप बताना नहीं चाहती है टेल टेल मेरा मतलब है कि बताईए उसका नाम पहले आप बताईए आपने वो किताब चुपके से उड़ा तो नहीं ली अजी मेम साहब उड़ाना है तो आपका दिल उड़ाऊंगा व याद आप बताईए तो बताईए तो आपका नहीं चाहब झाल आपका तो टिं टंग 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 तिं टंग तिं बच्थे है क्यों तिं तिं तिमिड रॉब्स आंटम टें वित्सित है क्यों मेरै किल सिंगे डिंग चरेक्षी डिर्टे है कि तरफ्या लाँ लग्या ला। ले लो गृटे हैं कि तरिग्ची है किस दर्फ्या कि में रलाट लो लाँ किस और ला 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 ला, किस और ला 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 ला, किस और ला ला ला, किस और ला ला ला, लड़की है या बिगड़ी हुई तू गारी है गारी थीक थाक है दराईवर अनारी है लग लेक पे लगा ले कुई है आज है भी है किस ऑस्ट का जानगा किस ऑस्ट का छो yüzसंट किस О पिस ऑस्ट किस ऑस्ट tapped मैब लाला लाला आ याण लालालालालाला क्या तीरी पाश मेरे प्यार का ओले क्या तीरी पास मेरे प्यार का ओले जर जर दीवाने, जर जर दीवाने, मेरा दिल अनमोन है Price never mind, price never mind, I will buy you, sell, sell, sell किस्टें लालालाला होगी बदनाम तुए इलसाम लेके दूब जाओंगा मैं कहीं तेरा नाम लेके तेरा नाम लेके दूब जाओंगा मैं कहीं तेरा नाम लेके जोरा ताम लेकों हो आओ यानी वेल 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 मारू छलाम! यह, यह, यह! वैन, डो, तेदे bitter ताट टेपला सुनस की है किसैंर हुने हाँ है है घिस है आपका हार शेक साब दस दिन से तयार पड़ा है मुलाइजा हो कारीगरी तसली कर लीजिये आपके आबनूर डाइमंड्स है है यूची अब को फर्रेप देता है यह यह दाय में सो नकली है यह नामकिन है आप कहते हैं किसी ने असली हार चुराकर नकली हार आपकी तीजोरी में रख दिया हुबहु इसी डिजैन का हार उसने कैसे पनवाया आपने यह दिजैन किसी को दिखायाता क्राया उसके भाद कारीगरों ने यह हार तयार किया असली हीरे आपने खुच किये और अपने हाथ'ों तीजोरी में रख दिया जी हाँ, उस तीज़ोरी पर दो ताले हैं, एक चावी वाला, एक नमबर वाला, जी हाँ, चावी दी थी किसी कारिगर को, नहीं, नमबर बताया था किसी को, किसी को भी नहीं, तो क्या जादू मंतर से किसी न वहार उडा लिया, कुछ समझ में नहीं आता, इंस्पेक्टर वह आपके सामने है कि अपनी दुकान के हार में नकली हीरे जब आ दिये हैं अरे वह तो ख्यर होगी इंसपक्टर। हमारे आकान इनी की दुकान में वह रिचे कर लिए थे वना वहाद लेकर हम अपने मुल्क चले जाते ये बाद में कहते के हमने तो असली हीरे दिये थे अरेस्टेट मैं इस्पेक्टर ये कुछ चोर है शेक साम कर सोच समझ के बात कीजिए सारे शेयर में मेरी सक्चाई और इमानदारी के चर्चे है दूर दूर तक इस धंदे में मेरा नाम है जिससे सुनकर आप मेरी दुकान पर आये थे और अब आप ही मुझे चोड़ कर रहे हैं फुजूर का बात मत करो अब असली दायमंडिया तुम नकली वापस क्या है ये अमानत में खयानत है मत करी लगो इंस्पेक्टर वो डायमंड दस क्रोड खता तुम वापस कर दूँगा दस करोड बेज दूँगा अपना सब कुछ मैं खुद मिट जाओंगा शेक नामों इज़त को नहीं मिटने दूँगा दुनिया को यह नहीं कहने दूँगा कि प्रेम बाबू ने अमानत में खयानत की है तुम्हारे हीरे ने लोटा सकता कीमत चुका दूँगा भले मुझे सडकों पर जाना पड़े एक एसाब चुकता हुआ सडकों पर पहुंच गया प्रेम बाबू कमान लट असलिब्रेट हाँ थोड़ा वह आप तक सडकों पर ने गया सेट क्या बकवास करते हो सारे शहर में इस बात का चर्चा है सब कुछ बिग गया है उसका वह मकान मैंने खरीद लिया है वह बाल ब तक है वह मेरे दोस्तों गया उसके इसका सेड इसका जो मैंने तुम्हे पहले सोना पहुचा है था उसके हर 10 ग्राम पे डिट्ट सो रुपया और चुका होगे देको तुम है थीक है चुका हुआ लेकिन सबसे पहले उसे घर से बाहर निकालो निकल कौने आप तेरा बाप समाल छोकरे चुबए बुढ़े एक लाफा मार हुआ सारे के सारे दांथ हाथ में आ जाएंगे यह बंगला मैंने खरीद लिया पनिचर के साथ चल यह चलता फिरता कच्रा बाहर मगर हम कहा जाएंगे बाबुजी इस देश में लाखों लोग उस नीली छत तले रहते हैं मेरी हम भी सही अल्ला ना करे मालिक आप पर ऐसी नोबत आए मेरा घर आपी का तो दिया हुआ है मुझे अकेली जान के लिए बहुत बड़ा है चलिए वहीं चलके रहिए नमस्ते प्रेम बाबु क्या ये ख़वर सच है लोग कहते हैं आपने अपना बंगला बेश दिया कहने दो भाई बस ये ना कहें कि मैंने अपना इमान बेश दिया आपकी चिप्थी लाए हो अरे शान लगते हो किसके चिठी है रवी की इस महेने उसने तीन हजार ज्यादा मांगी तीन हजार और क्यों वो राइडिंग क्लब का चैंपियन बन गया है दोस्तों को पार्टी देनी है यहां डाल रोटी के लाले पड़ गये वहां वो पार्टियां देना चाहता है उसे साफ लिख दूची छोड़े वो फजूल खर्ची अब हमारे वो दिन नहीं रहे नहीं लक्ष्मी अभी बेटों को यह इल्म नहीं होना चाहिए कि हमारे बुरे दिन आ गये हैं उनकी परि आप सुआगन है आपकी कलाई सोने हो जाओ यह मैं नहीं देख सकता है सुआगन का सबसे बड़ा श्रिंगार उसकी मांग का सिंदूर है बस वो बना रहे हैं मुझसे उनकी परिशानी नहीं देखी चाती लीजे रहें भाई पेच टलिए इने और मनी ओर्डर कर दीजे मगर मालकन आप आपको मेरी कसम कर दो दो आप आधे घंटे पहले आते प्रेम बाबू तो सारा कर्ज चुका देता अभी एक लेंदार को सारे पैसे दे दिए अभी तो मेरे पास कुछ भी नहीं उस कर्ज में से अगर 57000 भी मिल जाते प्रेम बाबू जहर खाने को पैसे नहीं बैठिए चाई पी कर जाईए अगर जहर पैसे नहीं है तो चाय का खर्च भी बचा लीजिए मुझे तो यकीन है बाबू जी कि हमारी बर्बादी में किसी एक आदमी का हाथ नहीं है हूब हूब उसी डिजाइन का नकली हार कैसे बन सका जरूर किसी जानकार जहरी ने बनाया है और आप ही किसी आदमी ने आपका ड मुंशी जी के अलावा और तीन कारीगरों को था सब भरोसे के आदमी है आप किस पर शक करूं मैं बाबू जी जब आपने आपनू डायमंड्स तीज़री में बंद किये तब आपके करीब कोई था मुंशी जी थे लो तो मुंशी जी ने लॉक का नमबर नोट क्या होगा सि पर दूसरे लोक कि चावी तो मेरे पास थी नकली चावी भी तो बनउवाय जा सकती है बाबू जी कैसे बनवाय जा सकती है असली यहाइफ लगे तब ना वो चावी तो मैं किसी कूँने तक नहीं देता तब तो बाबुजी मेरा एक ही सुजाव है आप उन चारों को पुलिस के हवाले कर दीजे पुलिस उनकी बजंतरी बजा कर कबूल करा लेगे कि असली मुझरिम कौन है रवी उन लोगों ने बरसों मेरे साथ नमक हलाली बरती है और तुम चाहते हो मैं उन्हें हवालात में ब बाबुजी यह तो दुनिया का दस्तूर है जिन पर शक होता है उन्हें पुलिस में दिया जाता है आप नूर हीरों तक पहुंचने के लिए आपको यह करना ही पड़ेगा एक पर वो हीरे हमारे हाथ लग जाना तो हमारी खोई हुई दॉलत हासिल करने के लिए मैं अपनी मैं उन लोगों मिसे नहीं हो रहे हैं देखो रवी पूरे कुन्बे ने गरीबी के साथ सम्झावता किया तुम क्यों नहीं कर सकते हैं कर सकता हूं लेकिन जब दुबारा दॉलत मन बनने का उपाए है हमारे पास तो खामखा घरिब क्यों बना रहे हैं यह सवाल है मेरा मैं कि अब में कुछ ने का उपाँ कि सुनिए इसकी बाते हैं मुझे तो डर लगता है वीजय दौलत खोने के बाद कहीं एक बेटा भी न खो बैठों के अधम गाए है देती रहो कमला रानी यही प्रेला बार बार देती रहो है हम कुँड मोर्निंग सेर अं यह लेख लायो तो इस ट्रेबल पर कहानी लायो तो इस धूल भरी ट्रे में और कवीता लायो तो रद्दी की टोकरी में मगर एडिटे साब मेरी कविता को आपके उजाला वीकली का वार्शिक पुरसकार मिला था तो आप ही है कविराज विजय भाई बड़े मौके से आए इस समझ मेरे भीतर भी कविता उत्पादन उबल रहा है विराजिये विराजिये सर मैं अपनी नई कविताया लाया हूं किताब चपाने के लिए से रुक्या के मुझे पैसों की सख जरूरत है और मुझे प्रेशन साकी सिर्फ दो हफ्ते पहले नया नया कवि बना हूं जरा सुनिये चंद्रमुखी है तू तू रोजनी भी नितम नी भी ऐब मेरी कमला नैन भाण छे दें दें जिसे वह प्रानी कभी न संभला शयद का चत्ता कहूं तुक्रिये या फिर कहूं तुझे फूलों का कमला वहां वहां वां वहां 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 कैसी एक पर जगत पहीर 210 कवी ता जगत को हिला के रख दूंगा साथ आगर हमें कभी बना के ही छोड़ा इलाइची ने इलाइची ने जब कोई सुंद्री शेर जैसी मूच वाले को इलाइची खिला है तो इसका अर्थ क्या हुआ हो सकता है मूच वाले के मूँ से बदबू आती हो बदबू कैसे बन जाते हैं लोग कभी अजीस कार्थ यह होता है कि वह हो गई हैं हमारी मूचों पर मोहित और हमें इलाइची दे दे के कर रही हैं प्रेरित मुबारुख सर मुबारुख हो अब आप हमें भी थोड़ी प्रे में दे सकती हैं मैं उजाला वीकली का एडिटर हूं और पब्लिकेशन की मालकिन वह हैं अच्छा तो फिर उनसे बेंट कर दा दीजिए बड़ा अपकार होगा आपका आपका थोड़ी देर में आती होंगी सुनिये मुझे एकांद चाहिए क्या अकेला पन इधर लाओ ये तुम्हारी ये हिमत प्राइवेट फाइल पढ़ने के लिए चोरी चोरी यहां तका पहुचे यहां राग धमार क्यों छेड़ रखा है देखिए तो नबबर जी धरमदास के काली कर्टूतों का भाण्या फोड़ने के लिए मैं जो फाइल तयार कर रही हूं उसे मेरे ड्र हाँ रादा इसमें तो कविता हैं लिखिये हैं देखा इडिटर साब इनकी फाइल तो ड्राउ में थी और उसकी चोरी का दोस्ट मुझ में लगा रही थी यह ठीक है सर चलता हूं नमस्कार कौन था वो विजय वर्मा वही जिसे कविता का बार्शिक पुरसकार मिला है हां वो मेरा चेला बनना चाहता वो मसादा टाइप कर डाला कमला जी बस सर कर ही रही हूं देखूं कहां तक पहुंची लेजे रहा इलाइची धन्यवाद एक संपादक के लिए ये पुरसकार किसी अंतर राश्ट्री पुरसकार से कम नहीं है खई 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 इंटरनेशनल इलाइची जिस पर मेरा जनम सिद्ध अदिकार है किसी और को मत दीजिएगा जी नहीं आप ही को दूंगी आप यहां कैसे यही रहती हूँ यह जुल्री शॉप मेरे डड़ी से धरम दासकी है उन्हें लेने आई है तच्का को आगे आप से नहीं मिलूंगा तो फिर किस से मिलूंगा ड़ी मैं यहां हूँ नमस्कार मुंशी जी नमस्ते कैसे आप बस अच्छा हूँ विजय बेटे आप यहां कौन है यह यह प्रेम बाबु के बेटे विजय सहाब नमस्कार से प्रेम बाबु के बेटे मेरी बेटी से ज्यादा जान पहचान बढ़ाए आएंजा जाल इतना से दूर रहना समझें आप इन्हें बाबु जी से क्यों बह रहा है मैं क्या जानू विजय बेटे यह तो बड़े लोगों की बाते हैं अब अच्छा मैं चलता हूँ आज यह बाल बच्छों को लेके गाउं जाना है अच्छा मुंची जी यह मारती गाड़ी आपकी है आपके बस कैसे है बात यह है विजय बेटे के हाँ पिछले मैंने लोटरी के कुछ ठिकी स्खरीद लिये थे बस लगे लोटरी अच्छा लगता है तगडी लोटरी लगी आपको जो शहर चोड़के भाग रहे हो जी नहीं भाता र काम मिल बस चुटा हो मा बड़ी मालदार पार्टी है कपट जाएगा आप मामला पढ़ जाएगा ति मामला अजय यह यायने के काम मिल जागा महा ऑत बस कुछी दिरों कि बात लो भाई यह भी आ गए हरे रवी तेरा कुछ हुआ हरे कहा हुआ आगे बीटे कवीता संग्रे के लिए पेशकी मिल गई नहीं मा कुछ दिन बाद बुलाया अब तो एक एक दिन काटना भारी पट रहा है तू फिकर मत कर मा सब ठीक हो जाएगा अरे हाँ बाबुजी बाजार मुंशी जी मिले थे हूं मारुती गाड़ी में घुनते आजकर इतना रूपया मुंशी जी के पास कहा से आया यही तो सवाल है कह रहे थे लोटरी लगी है लग भी सकती है बेटे अपने अपने नसीब है आप तो सारी दुनिया को अपनी तरह समझते हैं बाबुजी यह क् तो बेकार शक किये जा रहे हो अरे मुंशी जी कुछ कामकाज के लिए गये होंगे धरमदास के पास कौन सेट धरमदास भईया वही जो जी हाँ वही जोहरी धरमदास जिसकी बेटी ललिता को आप बहुत अच्छी तरह जानते हैं धरमदास की बेटी से तुमारी जान कैसे हुई वह बस यह बाबुजी फुना में मेरे साथ पढ़ दी थी ना बड़ी एच्छी लड़की है बाबुजी मगर उसका बाप बड़ा गलत आदमी है उन बाप बेटी से दूर रहो समझे मगर क्यों क्या किया सेट धरमदास जी ने कुछ 15 साल पहले उसने ग्रहक के स दाथ हीरों की हेरा फेरी की थी मुझे हीरे पहिचानने के लिए कोर्ट में बुलाया गया था धरमदास मुझे देड़ लाक रुपे के रिश्वत देना चाहता था कि मैं उसके पक्ष में बयान दूं लेकिन मैंने वही कहा जो सच था और मेरे बयान पे उसे एक मेने की जे सबूत नहीं मिलता मैं उन्हें वफादार ही समझे अब घर वैटे सबूत मिलने से तो नहीं बाबुजी उसके लिए हमें कुछ करना होगा बस आपकी आग्या की जरूरत है तुम क्या करना चाहते हो पहले तो सिट धरमदास से मेल जोल बढ़ाना होगा मैं नहीं चाहता कि कि मेरे कोई भी आउलाद उस आदमी से किसी भी तरह का वास्ता रखे धरमदास से मेल जोल बढ़ाओगे तो तुम्हें भी जालसाजी के रास्ते पे चलना पड़ेगा मगर सीधे तरीके से वह हीरे हाथ पही आएंगे बाबुजी तो ना सही मैं कभी गवारा नहीं कि मेरे बेटे किसी भी हालत में गलत रास्ता अपना है साफ साफ बता रभी तुम धरमदास से हीरों के लिए मेल जोल बढ़ाना चाहते हो या उनकी बेटी के लिए ओफ ओफ आप लोग ये के समझ बढ़े बेटा वो धरमदास की बेटी है दूर रहो उससे मगर क्या यह ज मुबाराख हो मेरी जान हम दोनों का प्यार भी रोमी और जूलेट की तरह आमर होने वाला है क्या है कि उन दोनों के घरानों में भी दुश्मनी थी और हमारे बापों के बीच भी कमाल की दुश्मनी है दुश्मनी है तुम्हें के से मालूम कल शाम को पता चला कि हमारे बा कतार घोंब कर मुझे उस तरह नहीं मरना आव ऐसे यह भी ठीक है इश्क में ओमर खायाम वाले पोज में मरना चाहिए एक दुसरे को अंगूर खिलाते हुए है न एक तरकी भे ढर लेंगे हम जहर से पहले अंगूर वाली सिचुशन जमा देंगे वो कैसे अगर किसी तरह तुम अपने बाप के बेटे हो तुम्हारे बाप को मैं नहीं बताऊंगी कि मैं अपने बाप की बेटी हूँ अरे भॉंदू ऐसे हमारी माओं को गाली लगेगी चाह मैं कब कहती हूं किसी और को बाप बनाओ हम कुछ दिनों के लिए अपने बाप का नाम चुपाएंगे इतना आ तो फिर ठीक है डन डन तो चलो डैडी से मिलाओ तुम्हें मेरी तरह उनके दिल में भी घर कर लो लली वो इतनी जल्ली पटने वाले नहीं है कुछ ऐसा चक्कर चलाओ कि मैं रोज उनके साथ पांच-छे घंटे गुजर सकूँ अं उनके साथ काम करोगे ?, तुम्हें आसिल करने के लिए मैं शैतान के साथ में काम कर सकता हूं मेरे डाडी शैतान है ?, मैंने तो यही मिसाल दी है मेरी जाने जिगर के डाड़ी तो वी आई पी है मेरे-फन परसन अती विशेश व्यक्ति तो चलो मिलाओं आज ही काम दिलाती हूं अरे ऐसे कैसे काम देदू बेटी मेरा जो काम है उसके लिए तज़ूर्बा चाहिए और फिर खास किसम का कैरेक्टर चाहिए तज़ूर्बा हो जाएगा डाडी और इनका कैरेक्टर बहुत उंचा है यही तो मुश्किल है क्या मतलब यहीं कि एक तो उंचा क्यारेक्टर और दूसरे तुम्हारी सेहली इनकी बहन है कोई अच्छा सा काम देना होगा ऐसा वैसा काम कैसे सौप दूंगा आप जरा सौप कर तो देखिए नहीं रभी नहीं सोच समझ कर काम दूगा तुम्हें अ दे तो हाओ मा अब नौकरी मिले तब ना सुझवे कब चाय पिला दे बहुत थक्या हूं मैं चाय की पती खत्म हो गया बहिया कुछ देर सबर करो रहीम चाचा राशना ने गये है काई भी मैं थैली खाली हुआ मालकिन कुछ भी नहीं दिया पनियने नहीं कहां पैसे लाओ उधार नहीं मिलेगा कि अब रात का खाना कहां से आएगा मा घर में मुश्किल से पावभर्चा वाली बचे हैं कि अगर्ण तो इंगर्ण अगर्ण इसे पावभर्ण वाली वाल दोस्त ना जमील तुम तुम जानती हो मा अपना जमील अनिशाइद तुम नी मिलिए उसे तो दिल्ली से सोहन-अलवा लेकर आ गया अब सोहन-अलवे की तीन-तीन इतनी बड़ी ठिक्क्या उसने मुझे खिल तीन दिन तक मैं खाने की तरफ देखी भी नीज और मैं दूसरों को खाते देख तो सकता हूं लेकर खुद ने खा सकता वह वह यूंदि ना तो आस्ते में गोभी मिल गया और वह भी दिल्ली से लौटा है सोहन हल वाली है ना ने बाप जी उसके भतीजे का मुंडन धाना इस तुम घर लोटते वक्त रास्ते में तुम्हें कौन मिला था कोई नहीं मालिक मुझे कोई नहीं मिला हां कला चूरन के फंकी जरूर से ज़्यादा फांक ली थी तो आज सुबह से लोटा लेकर बार बार बैतुल खला का दर्वाजा जाक रहे हैं आज फाका कर लेंगे कर ताकि घर के बाकी मेंबर कुछ खा सके हैं नहीं बच्चों सुखदुख बाटना हमारे घराने की परंपरा है लक्ष्मी आखों में आसूं क्यों अपने दुर्भाग के पर हमारी जीती जी अपने बच्चे भूके रहे ये दिन भी रेखना था हमें अच्छे पुरे दिन सारे दिन एक दिन खुषर जाते हैं घम का है मासम नहीं घम मिलके हम गीत गाते हैं सितम हम पे कर ले सितम घर जमाना सितम हम पे कर ले सितम घर जमाना सलामत रहेगा ये घर ये घराना जोलो, सितम हम पे कर ले, सितम गर जमाना, सलामत रहेगा ये घर, ये घराना, सलामत रहेगा ये घर, ये घराना चलो हसो, चलो हसो ना, जल्दी हसो, अब हस भी दो हम है तो क्या घम है, तुम हो तो क्या कम है, नहीं आज खुशिया तो घम बात लेंगे जो है रूखी सूखी वो हम बात लेंगे किसी तर पे ये सर नहीं है जुगाना, सलामत रहेगा ये घर, ये घराना सलामत रहेगा ये घर, ये घराना हमारा मुकदर हमें आजमाले हमारा मुकदर हमें आजमाले किसी हाल में हम नहीं रोने वाले तो आता है हम को सदा मुस्कुराना सलामत रहेगा ये घर, ये घराना सलामत रहेगा ये घर, ये घराना बहुत कुछ है बाती नहीं सब गवाया ये छोटों के सर पे बड़ों का है साया ये दोलत है अपनी ये अपना खजाना सलामत रहेगा ये घर, ये घराना सितम हम पे कर ले, सितम गर जमाना सलामत रहेगा ये घर, ये घराना मिस्टर विजय, मुझे आपसे कुछ कहना है पिछली दो मुलाकातों में कुछ कसर रह गई है क्या, जो आप पूरी करनी है देखे, मुझे और शर्मिंदा मत कीजिए प्लीज आए ना प्लीज बैठे कहिए, क्या कर सकता हूं मैं आपसे उस दिन के लिए माफी मंगती हूं मैं आपको कभी गलत ना समझती अगर उस दिन पूर्णा में आपके भाई मुझे चक्माना देते की आप विजय सिंग पहलवान है बड़ा ही शैतान है मेरा छोटा भाई अक्सर ऐसी हरकती किया करता जी अब मैं उसकी तरफ से आपसे माफी मांगता हूं चलिए बूल जाए वो सब तो पर इजाज़त दीजिए चलता हूं सुनिए तो जी आजकल आप लोग बड़ी तकलीफ में होंगे ना बुरा मत मानिये हम अकबार वालों को नामवर लोगों की पूरी खबर रहती है आप प्रेम बाबू के बेटे हैं ना जया पल में क्या से क्या हो गया कुछ दिन पहले कितने बड़े आदमी थे अब भी है रादाजी वो निर्धन होगे तो क्या मानती हूं गरीबों का पालनहार सदा महान रहेगा अब तो बस एक ही फिकर है मुझे बाबू जी का सारा बोज मैं अपने कंदों पे ले सकूं और घर का पूरा खर्च मैं चला सकूं कविताएं चपवा के कितने दिन चला सकेंगे आप आप कई अच्छी सी नौकरी क्यों नहीं कर लेते कहां इसी दफ्तर में मिलेगी क्यों नहीं मैं जानती हूं श्रद्धा देवी को आपकी कविताएं बहुत पसंद है और वो थोड़ा बहुत मुझे भी मानती है मैं बात करूंगी उनसे थैंक यू रादा जी आगई श्रद्धा देवी गुद्मानिंग बड़ी शांदार महिला ही है और समझदार भी ये बगवान ये कैसा चमतकार उकार सुनने वाले नटकट उधर है मालकिन लेकिन चमतकार करने वाला नटकट तो इधर है आपका बेटा वो दो हजार रुपे मुझे ओजारा पब्लिकेशन ने दिये है माँ मेरी कविता चपनेगा एडवान्स मेरे लाल अजी सुनते हो हमारा मेटा दो हजार उपे अडवान्स लाया है सच वो लोग तुम्हारी कविता चापेंगे जिया बाबुजी आपके आशिरवाद से मुझे ओजाला अखवार में एससेसिन एड़ेटर की नौकरी मिल गई है लक्षमी ये है इस जोरी का असली ह मेरे कॉलेज के फिस भर दोगे ना भाया कल से में कॉलेज जा सकूइंगे ना जरूर सुजाता तुक जितना पढ़ना चाहे उतना पढ़ाएगा तेरा भाई ओ भाया मैं सब पॉइंस नोट करके कल तुमारी नोटबू वापस कर दोंगी याद रहेगा नो भूलोगा मेरी दुनिया ही अंधेरी हो गई अब हम बंगले में नहीं छोटे से घर में रहते हैं चली ले वहाँ बाबुजी आपको देखकर बहुत खुश होंगे आरे उन्हें बाद में खुश करते रहेंगे पहले हम दोनों तो जी भर के खुश हो ले तो चले आज अपना मुट ब तुम्हारा होने वाला पती कॉलिज गेट पर तीन घंटे से तुम्हारी रहा देख रहा है उसका कुछ तो खैल करो चुप चलो मुझे आज रात के प्लेन से वापर जाना है लेकर मेरी बात तो सुना आरे चलो या अरो बहुत यह रास्ता के रहो का है और तुम लोग सीधी चरा वो हीरों का हार निकालो सेट अरो निकालता हो हाथ से रास्ता नहीं मिलेगा अरो पांडो लाधी हाँ! हाँ, नकाल थएट! कोचा हार? यहार नहीं निकाल वरना तेरा भी कीमा बना डालूगा निकाल नहीं देख साले सेट निकाल साले पहरी पहना अंकल जी तेरा बठेट अंकल जी आप भी मर्द है तेरी जी पर्मुट झाली पर्रे झाला यह पर्वार यहाथ यहाथ कर्वड़ और वह डो रवी आज तुमनें मुझे बहुत बड़े नुकसान से बचा लिया see बहुत बड़े नुकसान से हां क्यों कि इस बाक्स में को कोरोडों का हार है क्या हां a हरद एक एक दो लाग का होगा सिरफ अच्छा लेकिन जो आइसान तुमने मुझे पर आज किया है उसका बदला मैं कैसे चुका हूँगा मुझे अपने काम पर रख लीजिए पर कौशा काम दो तुमें कोई ऐसा काम जिससे में साल देड़ साल में कम से कम लगपती बन जा हूँ सीधे और सचे काम करने से इतने जल्दी कोई भी लगपती नहीं बन सकता रवी वो लोग दूसरी किसम के काम करते हैं क्योंगेम यह वोजय के लिए चल्दी तुनिया में जिसके पास दौलत होती है दुनिया उसी का नाम लेती है इसलिए दौलत कमाने के लिए मैं सब कुछ कर सकता हूं सब कुछ इससाह को आप अब पाजमा कर देखिए मैं पीछे नहीं है तो वह तो ठीक है लेकिन देखे ललिता आप ललिता के फिकर मत कीजिए मां उसको थोड़ी बता हूँ आम लोग कौन सा कुल के लिए अभी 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 सेट जी के साथ बेटी आज से अमने रवी को नौकरी पर रख लिया है वॉंडरफुल क्या काम दिया है अपना से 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 केटरी का है अहां से केटरी का अच्छा तुम दोने आपस में बाते करो मैं यह बोक्स तुज़ोरी भी रखता हूँ जी वेरी स्ट्रेंज उस दिन मेरे कहने पर भी डैडी ने तुमें काम नहीं दिया आज कैसे दे दिया करिक्राइब कि इस एकडर करने के लिए कुछ घुटंटे कर दी नौकरी असल कर ली और जानती हो गुंड़े कौन थे कौन थे वोई जिनों ने तुम पर पूना में अमला किया था बड़ी मुश्किल से धरमदास को चकर में डाल के वह उसके घर से निकलवाई थाकि तुम लोग उससे रास्ता में लूट लो अगर हम करी तुम लोग भर नहीं हो चालके पूला में भी धरमदास की लॉंड़ों के नूठा पाई थे वहां भी जो लॉंड़ा आ रहा गया तो तो वह सेट नहीं ताल देता अपर पूल घुल जाती फिर क्या होता है अब वह आप नूर हीरे उडाने के लिए मुझे को निया रास्ता ढूंड़ना पड़ेगा सो रही हो क्या नहीं लेकिन यूँ परिशान कब तक तेलेंगे आप तुम्हें परिशानी नहीं है रात का एक बजने गया अभी तक रवी नहीं लोटा आ जाएगा आप सूझा ये ना मा हो ना इसलिए कह रही हो अगले जनम बाप बन जाना फिर पता चलेगा ऑलत का ठीक है अगली जनम में मैं बाप बनने को तयार हो लेकिन एक शर्त है कि आप मां बनना शायद आ गया कि हां पबशी पहुँ जी बबुजी गड़ी देखी बन पड़ गई चालू है यह कोई घर आने का वक्त है वो क्या हो गया बाज तुम्हारे बेहन के नीन टूट जाएगी इस वक्त मैं तुम्हें ठीक से डांट भी नहीं सकता इस वक्त सिच्वेशन जो है वो डांटने वाली नहीं है बबुजी आशिरवाद की राफ को हीए गर लौटने का चाहते हो मुझसे जी नहीं नौक्री मिलने का चाहिए मुझे नौकरी तुझए पिसक्र नो कि सिनेमा घर में डोरकी पर बंगए हो क्या जो इतनी देर से आये हो वो क्या है बाबुजी वो क्या है मां इंस्युरंस एजंट बन तुम देखना कैसे मैं उसकी लाइफ को इंश्योर करता हूं अब देखो मा भले ही मैं आधी रात को खर लोटू लेकिन महीने का आज 10,000 रुपय में बड़े प्यार से कमा लूँगा कमा के दिखाओ बेटे फिर मानेंगे अच्छा जाओ अब सोजाओ वरना यह तुम्हारे माच्चा हिकती रहेगी और बच्चों की और मेरे नींद खराब हो जाएगी जाओ मुझे आश्रवादुमा जी ते रहो बेटा नाम में धर्म और काम में पाप शहर के एक बड़े जोहरी जिनके नाम का एक हिस्सा धर्म भी है जिवराद की दुकान के साथ एक कलब चला रहे हैं जिसके नाम में तीन यक्के जुड़े हुए हैं जनी के हमारा थ्री एसिस कलब सेट धर्मदाज भाहर लिगाल वाद नांसेंस कोड़ों तुम खुड़ते क्या हो हाथ थोड़ा वाच यानि के पठाका हो पठाका सेट धर्मदाज की छोकरी हो ना हाँ जाओ कह दो अपने बापसे की दुरलब आया है और यह भी कह देना कि मुझको घूर घूर के देख रहा था भाग कर आदेगा कुट्टे की तरह दुमेलाते हुए जाओ अब दुरलब को जांते हैं क्यों क्या वा नीची आया है बोलिए अप उससे जानते हैं हाँ अम अमेज़ डाडी उस जैसे लोगुन से जान पैजान है आपकी ज़ो क्या करते है तुम कैसे जानती हूँ कैसे ना जानूगी आते ही मुझे घूरने लगा पत्तमीजी की बातें की पक्का लोफर है लोफर अब उसकी ख़बर एता हूँ उसे घर से बाहर निकाल लिया डैरी हाँ जो निकालूगा लेके बेटी जब तो कुसे निकाल ना लो तुम लीचे मत आना यह कि बात तुम्हास करते हो आज के ओजाला अखबार में यह खबर कैसे छपी मेरे नाम की तरफ इशारा है मुझे क्यों दोस्यते हो मेरे नाम की तरफ यह इशारा लूइंगा जोड़ुर तुम्हारी तरफ से चुक हुई है कोई नहीं सकता मेरे सारे आपी भ्रों से कहें बढ़ा मैं तुम्हारा को यादनी विपीजन बनाए इसलिए अमारी अंदर की बाते बाहर तक पहुचिए कौन हो सकता मैं मैं तो खुद परिशान हूं अगर ऐसे दो चार लेक हमारे बाले में और छपने तो हम दोने पर बात ह हो जाएंगे मारा जाएंगे दुरलब को मारने वाला कोई सूर्मा इस धर्ती पर पैदाए नहीं हुआ है देख लूँ हमारे में जूटी खबरे छापना बंद कर अरे जा जा हमको धंकी देता है अभी तो शुरू किया है तर जनो लेक छपेंगे क्योंकि खबर सच्ची है सुन में जोकर नटवर तुम मुझे नहीं जानता इसलिए चेकर आए मैं चार कतल कर चुका हूँ दुबारा तुने ऐसे लेक छापा तो मैं तेरी पूंगी बजा दूँगा मैं तेरा बैंट बजा दूँगा फोन पे धंकी देरागी इदर अरे मा का दूद पिया तो सामन करा सकता तू जूटी रहे बच्ची इन भेडियों का भांड़ा फोल के रख दे खबरे और फोटो लाती जा असली काम मैं करूंगा मैं यह फोटो और खबरे ले आई तो फिर कौन सा असली काम रहेगा नटवर जी चापना चापने का होकम तो मैं ही दूँगा न भाई या सर हमारा काम तमाम हो गए अगर आप इजाज़त दें तो हम बेधड़क जाईए बेधड़क जाईए मगर सुनो राधा अगर उस कौकरोज का फोन आए या वो खुद आए तो शेरो वाली स्मुझ को पुकार लेना हम आ जाएंगे जरूर सर थाइच्च्च्च्च्च्च् अगर उसने आपके खिलाफ क्या किया पताई भी आप उसकी हर बात कैसे जान लेती हैं आप जानना चाहेंगे मैं धरमदास की जेवरात के दुकान में काम करता था उसने मुझे एक पैकेट किसी को पहुचाने के लिए दिया मुझे नहीं मालूम था उसमें स्मेंगलिंग के ही रहे हैं रास्ते मैं मुझे पुलिस ने पकड़ लिया लेकिन धरमदास ने मुझे पुलिस के सामने पहचाने से इंकार कर दिया और खुद को बचा लिया देखती हूं कब तक बचा रहता है वो पाकटी मैं साबित करके रहूंगी कि धरमदासी असली मुझरिम है आपके नाम से ये जूटा करंख मिटा करी चैन मिलेगा मुझे वो लोग बड़े खतरनाग हैं बेटे और तू अकेली जान आप परेशान नहों सर रादाब उतनी अकेली भी नहीं है जीते रोह बेटे जीते रोह चलो भाई मुलाकात का टाइम खतम हो गया चलो बबुजी अपना ख्याल रखना और देखो मेरी चिंदा बिल्कुल मत करना क्या करूं इंगालिम सलाहों को ऐसी हौनहार बेटी को कलीजे से भी नहीं लगा सकता मेरी बच्ची का खाल रखना आप ते करवब कीजी सर बाल भी बाका नहीं होने दूगा मा मा बड़े बयार है किसी लड़की के साथ चला हट वीजे ऐसे चकरों से को सो दूर रखता है वो चकर सीना घर में पहुंच रहा है मा खुदी देख लो मा बाबुजी है ऐसे क्या देख रहे हो यह यह रादा रादा जी मेरे साथ काम करती है अच्छा अच्छा साथ काम करके लोग एक दूसरे को समझने लगते हैं फिर मेल जोल तो बढ़े गाई अरे बेठी खड़ी क्यों हो आँ बैठो यहां यहां बैठो आराम से पहले आप तो बैठे न मा जी देखा मा भड़ों का आधर कना भी जानती हैं बड़ी सुशील ल कुछ भी नहीं का तो बैठे मैं समझ गई जरूरत से जादा मत समझो तुम मैंने बाबुजी से मिलाने लाया हूं तू चिंता मत कर तेरे बाबुजी को भी राधा बेटी बहुत पसंद आई तुम लोग कफाल करतों यह यह राधा बेटी है अपने विजह के साथ काम करती नमस्ते आपसे मिलानी लाया है रादा जी हमें तो बहुत अच्छे लगी बाबु जी आपको भी पसंद आई ना अरे पसंद कैसे नहीं आवेगी हमारे विजय बाबु की पसंद खलत थोड़ी हो सकती है मालिक हम सब का मुझे भी कुछ बोलने रिया जाएगा कि नहीं प्ली रादा जी उसकी असलिए जानती है इनकी पिता को बी तबा करने वाला वही है इनके पिता को मारे पिता जी कौन है perm तो ब Europ längल का आशकर दुम्हां अन्ता आशका लोगे पिसेटीि तो शुन्हें अपना अखिटी कोई शिद्ण ईफिका माम प्रोट्राइक गरहिए अरे मालक्स कुछ यहां से जाही ना सके इन्हें अपने घराने की बहु बनागे लेओं वाँ भाइया वाँ तुम तो बड़े छुपे रस्तर निकले वाई यह इनके साथ पूना वाली तकरार प्यार बनकर घर तक बहुत लो अपने देखा है यहां खड़ें वो दर्वाजे से आते ही रादा माजी खो देखा तो बस देखता ही रहे अच्छा माजी अब मैं चलू किया जल्दी घर पहुझना था अच्छा बीटी अब आती रहना इसे अपने ही घर समझना विजे राधा को घर तर छोडा आफ अच्छा नमस्ते नमस्ते नमस्त lij नबस्त अब्स प्लाक रभी विजय क्या राधा को पूने से जानता है हाँ मा और इन दुनों की जुगलबंदी मैंना ही तो जमाई थी तुम तो जानती हो मा विजय वह यह रोमांस के मा मैं जाँगो इनके साथ आप फिकर ना कीजिए मुझे कुछ ना होगा शेर नहीं हाँ हुआ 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 है हुआ है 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 को मेरी रक्षा करने के लिए कसरत हो रही है पहलवान जी पूछ सकती हूँ आजकल आपको मेरी इतनी चिंता क्यों लगे रहती है जानती हूं आप ही होंगे अपने काम में ध्यान लगाई श्रीमान मैंने कहा तो था मुझे कुछ ना होगा तेरा तो बैंड बच जाएगा छोकरी सुनाय तू हसी है जवा है और अकेली रहती है रात को पांच मुस्टंडे आएंगे और तेरे को उठाकर ले जाएंगे और उसके पास अब मिलकर बारी बारी तेरी गदर जवानी के साथ मीच कमीना कर दो । कर दो माँ झालू है भाइब है हमा अंखित है अंग अंग कर अंग कि अग्जाइब तुनिये अरे हाप पर यहां जल्दी से आजाए छट्री के नीचे मगर यह तो काफी है दोनों के लिए आए भी वरना भीगेंगे अपनी छट्री पर दाली है यह तो अरे आप दूर खड़े रहेंगे तो कैसे बचाएगी करीब आए न उफ उफ ऐसी बारिष में शर्वाना कैसा यह भी ठीक है बारिष में नहीं धूक में शर्माना चाहिए है, चलिये नहां से इस मन्न बैसे अ इस मवाण में आप बिना हट्री के से कैसे निकल पड़े belonging पारेंग करता है ऐसी लाजवाब छत्री मेरे पास नहीं थे न तो फिर नहीं निकलना चाहिए था देखे न बारिश के साथ साथ हवा भी कितनी तेज़ चल रही है ज्यादा भीग जाते तो सर्दी जकड़ लेती आपको हम जरूर जकड़ लेती लेकिन आपकी छत्र छाने मुझे बच अरे आप इतना बीगे कैसे पसीने से जी पसीने से मुझे में शर्मा रहा था वैसे आप अपनी बेमिसाल चत्री बंद कर सकती हैं हम अंदर आ गए हाँ हम अंदर आप धक्थक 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 टेसी धक्थक चिरा करी सावन बढ़िसी आखों में छुपा लूँ आप फलकों पे तुझकों बिचा लूँ चुरा लूँ नजर से धक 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 धर से धक धक जिया रा करे सावन बर से आखों में छापालों आप फलकों पे तुझकों बिठालों चुरा लूँ नजर से धक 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 धर से धक धक धर से धक धक जिया रा करे सावन बर से मन में प्री धड़कती जाए मन में प्री धड़कती जाए धंडी आँग भड़कती जाए चलती था सटकती जाए आए लाज सरकती जाए जुनर आए सर से जुनर आए सर से धकत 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 जल से धकत चीरा परे सावन पर से जुनर आए जुनर आए जुनर आए जुनर आए चलती जुनर आए कर दो i काम न लेना, सर पे कोई जाम न लेना ना काफिर तुम नाम न लेना प्यार में अब तु काम न लेना अगर से मगर से धक्धक, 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 धरसे, धक्धक यरा करे सावन बल से होतो में चाँ, बादबाई सोच के क्या तु यू शर्माई तुने मेरे निन लुड़ाई, मैंने काहे पीठ लगाई किसी जादुगर से, किसी जादुगर से धक्धक, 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 धक्धक धरसे, धक्धक चीरा करे सावन बल से आखों में चुपालू, आपलकों पे तुझकों बिठालू, चुरालू नजर से धक्धक, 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 धक्धक धरसे, धक्धक धियरा करे सावन बल से आखों में चुपालू, आपलकों पे तुझकों बिठालू, चुरालू नजर से धक्धक, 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 धरसे, धक्धक धियरा करे सावन बल से पर जो करेंड़ेरी लोगारी आपला। आएँ, अदो तुझकों जटल हो गया है। ड़किन चुरा बल साइए होना चेला। लगा से प्णार जगा मान आपला मिली नगगा। कि मिल गया माग कि आपके इंतिजार में आपके इंतिजार में मैंने तो अपसे पहले बताया था बाबुजी क्या भी में काम ही ऐसा बड़े-बड़े रैसों से वास्ता पड़ता है और अगर उनको खुश रखना है तो रात को देर से आना ही पड़ेगा ना आज किसे खुश करके आए हो करोड़ पती सेट आज ही उसने मुझसे दस लाग का विमा कराया है मैं तो अपनी कमिशन भी लेकर आया हूँ दस हजार रुपे इसे रख लीजे बाबुजी उस मेरा अपना खून मेरे अपने अउलाद जो एक खाने की गमाई लाया इस घर में यह आपसे किसने का बाबुजी मैंने का है अरे उस दिन बाबुजी ने तुझे समझाया कि धर्मदा से मेल जोल बढ़ाएगा तो गलत राष्टे पर हूँ या सही राष्टे पर इस बात का फैसला कुछ दिनों के बात करना परिया मुझे मेरी मंजिल पर पाउशने दो ताकि हमारे अच्छे दिन दुबारा वापस आ जाए तू हराम की कमाई से अच्छे दिन वापस लाना चाहता है इस घर के हर इंसान ने इजज़त की गरीबी को कबूल कर लिया सिवा तेरे गरीबी में कोई इज़त ने होती बाबुजी जब अब धन्वान थे तो आपके दर्वाजे पर वाबा करने वाले लोगों का मेला लगा रहता था अब क्यों ने लगता मेला सुन लिया तुमने बिलकुल धरमदास का रंग चड़ चुका है इस पर मैं समझ रही हूं इस पर धरमदास का रंग क्यूं चड़ गया है उसकी बैटी के इशक में जो कुछ करया है ऐसी के लिए करय नहीं मा महन अब मैं कैसे समझायऊ आप आप लोगों उस जो एक हाने में लोग तुझे देखेंगे तो क्या कहेंगे उनके सामने तुझे बेटा कहते हुए शर्म आएगी मुझे एक तिन वो भी आएगा बाबुजी जब मुझे बेटा कहते हुए आफ फक्र महसूस करेंगे तब तक के लिए शर्म झेल लीजे बाबुजी सुन रही हो इसकी बाते हैं बाब को शर्मिंद की झेलने के लिए कह रहा है चाहता है खुद बटकारी के रास्ते पे चले और बाब देखता रहे कभी सोचा भी नहीं था लक्ष्मी के अपने घर में ऐसा नालायक पैदा होगा जा दूर हो जा मेरी नजरों से तेरी शकल भी नहीं देखना चाहता मैं जा उसी धरमदास के पास जा अपना मुझ अलब कर यहां से अब जी क्या बात है माँ? आते ही लोट चली तरवाजे से अंदर आऊ ना बेटी हमें इतना पराया क्यों समझने लगी इस वक्त पराय तो मैं हूँ शायद आप लोगों को घरेलू बाते करनी है ठेरो राधा पिजे तुम जाना चाहते हो ना बेटा क्या हुआ? रभी घर छोड़कर चला गया घर छोड़कर चला गया? मैंने उसे बहुत रोका बीटा लेकिन वो बहुत सिद्धी है कहता रहा मैं जो कुछ कर रहा हूँ सुच समझ कर कर रहा हूँ होसला रहे बाबुजी होसला रखिए रभी के चले जाने से आप बेटे निराश नहों आपके बड़े बेटे हमेशा आपके साथ रहेंगे आप सबकी देखभाल करेंगे सेवा करेंगे और एक दिन रवी को भी वापस ले आएंगे विजय जी आपको छोड़कर कभी नहीं जाएंगे मुझे तुमसे यहीं उम्मीद है बहु बहु डाड़ी रवी कैसा काम कर रहा है ठीक हरा है कैसा लगता है आपको ठीक है अच्छा लगता है सिर्फ अच्छा या बहुत अच्छा ये कुरेद कर क्या पूछ रही है कहीं तूस गूर गंटाल के चकर में तो नहीं आ गई मैंने इसे काम दिल आया था ना इसलिए पूछ रही थी ओकी डैडी मैं चलती हूं सरा शॉपिंग के लिए जाना है रवी अभी पुरी तरह से लाइन क्लियर नहीं तुम उन्हें अच्छी तो लगते हो मगर गुरू घंटाल भी लगते हो देखती जाओ थोड़े दिनों बा अबाप भी देगा वो भी कागस पर लिखकर यॉर मैड दिखा दूगा तुमको खैर अभी तो मुझे नौकरी पर जाना है शाम को कहीं पर मिलो ना पिक्चर देखने का मूड़ है ओके किस एचर पर मिलो थी एसस क्लब के समने फॉर ओक्लॉक अबी दैरा मिल गया परमिट पर मिल गया पर मिट ओ ओ ओ हो हो तेरे डैडी ने दिया मुझे परमिट तुझे पठाने का तेरे डैडी ने दिया मुझे परमिट तुझे पठाने का छेल हट लट खट मेले इपटले वाले तुझो जोटा जमाने का तेरे डैडी ने दिया मुझे परमिट तुझे पठाने का तेरे डैडी ने दिया मुझे फरमिट तुझे पठाने का चल हट लट खट मैंने इपतने वाली तुझो था जमाने का तेरे जाड़ी ने दिया मुझे परमिट तुझे पठाने का लिखा के इस का गजबे तूटके प्यार तु कर मुझे से ये का हज दिखला मुझे को क्या है लिखा पढ़ा मुझे को इसमें लिखा है भान ले बेटी कहना इस दीवाने का तेरे जाड़ी ने दिया मुझे परमिट तुझे पठाने का तेरे जाड़ी ने दिया मुझे परमिट पठाने का हाँ हाँ इसमेट कंट कि आज नहीं शर्म कि खुपके शु चुप के शुप शुपिके शुप के आज मिला है मौका खुल लब खुल अंक लड़ने का एर डैडी ने दिया मुझे परमिट तुझे पठाने चुप दिश्वित बहता ने तो लुढ़ चुपांट-पासे तेट मस्ने का, तेरे डेटी निया मुझे परमिट पपपटाने का एंद का, तेरे साथ ही जीना है, तेरे साथ ही मरना है साथ में जीना मरना है फिर परमिट ये परमिट, क्या खरना है खोब बहाला रूनदा है ये सुने मुझे पठाने का तेरे डेडी ने दिया मुझे परमिट तुझे पठाने का पारिट करने का शंहट नटख नटकर नने का पड़ाक में पटने वाले तुछोथा जमाने का ते रदीने दिया मुझे परवेट पर्मिट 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 तुझे पड़ाने का पड़ गई तो थोड़ा फिर खाबर चाप दी नटवान ने शेर की मुच को आई अरे कौन है आप दूस्त लोग अथोड़ा आई शेर की मांद में आकर शेर से ही छेल खानी शायद इस मुच पर नजर नहीं डाली आप लोग नहीं डाली नजर भूतनी के अब तो इस उस तरह पर नजर डाल मंझा हुआ हाथ है श्रीवान उच श्रेणी के खांदानी हज्जाम लगते तेरे लिए यमराज हूं बेटे पकड़ने साले को अरे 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 यह कैसा अशिष्ट वेवार है बंदुगर कितनी किलाश फेल हो उस दिन तो बड़ी डिंगे मार रहा था किसी और ने मारी होग कि बंदू मैंने तो अपने जीवन में एक मक्खी तक नहीं मारी बड़ा कोमल सभाव है ने निरा वकवास बंद कर उस दिन मैंने तुझे फोन पर कहा था कि आइंदा धरमदास और दुलब के बारे में कोई खबर न चपए कौन दुलब कैसा धरमदास मैंने तो इनका नाम कुछ देर के बाद एक कार्टून भी नजर आएगा शिशे में कार्टून जगड़ो सलेगा मुख नहीं नहीं क्या कर रहे हो नहीं मेरी बात सुनिये ये बड़ा नीच में वहाँ तुझे सबक सिखाने के लिए सिर्फ तेरी आदी मूच काटी है शेर मर्द आइंदा हमार वह दोब दूए बारे में कुछ चापा तो कुछ और भी काट दूँगा तो अधोड़ा क्या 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 लिख जाना तुमें इस बार धरमदास के खिलाफ काफी कुछ मिला है अगले इश्यू में ही चप जाएगा जी आपका अधामों क्यों ठका हुआ है तार दुखती है स सुनो धरमदास के खिलाफ अब कुछ नहीं छपेगा यह आप क्या कह रहे हैं मैंने मैंने उसके और दुरलब के बारे में कुछ और खबरे कठा की हैं जूटी हैं वो खबरे धरमदास का शहर में इतना मान है तुमने बेकारी मुझे उसके खिलाफ बढ़का दिया यहां तो क मेरी मूच नीची नहीं होगी क्या बिल्कुल सच्चे है वो आरोप कुछ और लेक छपने तो दीजिए साबित हो जाएगा इस अखबार में क्या छपेगा और क्या नहीं चपेगा यह तैह करना मेरा अधिकार है जनम सिद्ध अधिकार मगर यह अगर मगर कुछ नहीं जैस जिस काम का पीड़ा उढ़ा है हमने उसी अधूरत नहीं छोड़ सकते हैं कौन हलो है क्या मैं अंदर आ सकती हूं से आई आये क्या बात है से आप मूं क्यों छुपाया बैठे है अब क्या मूं दिखाऊं मैं आपको ओ समझ गई उस दिन की कविता पार्ट के लिए आप शर मिन्दा कवीता पाठ के लिए अजी छोड़िये पसीने पसीने कर दिया था अगर वो कबाब में हड़ी नतपक पड़ता तो आप घश खाकर जूल जाती इन पहों में मों जूज एक हफटे के लिए झुटी चाहिए एक बिन की नहीं अगर आप दॉसर नीयांगी तो हमारा क्या होगा सब्सक्रानल कौन है यह क्या सर आपकी आधी मुच गई किदर हो गई है उस तरह की नजर किसने काटी खुद मैंने खुद ही काट ले और किसका हाद पहुंच सकता है शेरों की मुच हो तक दरसल आप ही कारण है इस मुच मुंडन का मैं वो कैसे सबेरे जब मैं बाथरूम में आपके ध्या अहां तो उस तरह कुछ ज्यादा ही खिज गया मुझे तो चिंता है कहीं आपकी लगन में एक दिन अपनी गर्दन न काट रहूं है ऐसा जुलम न कीजेगा लीजे इलाइशी खाईए अवश्य संसार में सबसे मजबूत बंधन है इलाइशी बंधन खा लेता हूं तो मेरा इलाइशी की बारी की वो बेवकूब समझता है कि मेरे मुझे से बद्वू आती है इसलिए आप मुझे इलाइशी खिलाती है ऐसा कह रहा था मिस्टर विजर बिल्कुल ठीक कहते हैं क्या आप मजाग तो नहीं कर रही है जी बिलकुल नहीं तो जाइए छुट्टी एक हफ इलाइशी की शादे कविवर नट राज कटवाले वाकी की भी कटवाले कौन है बे ओ ओ मैडम नमस्ते नहीं मैं समझा कोई ऐसे ही जी जी भूकम कीजिए विजय को भेज़ दू अब ही भेज देता हूं आपके बंगले पे सुनिये मुझे शर्दा देवी ने बुलाया है मैं आप रस्टर विजय है ना जी हाँ प्लीज आके कह दीजे कि मैं आगया हूं मैं नहीं जा सकती आप उधर बैठे वह आप है आएंगे बड़ी मखरूर है देखा तक में मिस्टर विजय उनका गोला उठा देंगे क्या पास ही तो बड़ा है प्लीज उठा देजे ना लीजे और सुनियो में साथ आप मेरा नाम जानती है तो यह भी जानती होंगे कि मैं श्रद्धा देवी के अख़बार में एसिस्टेंट एडिटर हूं उपकार करके नाराज होना आप जैसे अच्छे कवी को शोभा नहीं देता विजे बाबो नमस्कार मैडम तुम आ गए विजे आओ इधर बैठकर बातें करें बैठो तुम्हारा कविता संग्रे चपकर आ गया है माकेट में जी हूं लोग पसंद कर रहे हैं सवाब के क्रिपाष से हुआ मैडम नहीं तुम्हारी अपनीकाबलियत से हुआ है सैटार का तुम्हरा अपना एक अंदाज है मैं चाहती हूँ तुमें एक नया कविता संग्रह लिखो जिसमें नई बाते हों नई विशे हों कौन से विशे अपने देश के मौझूदा हालात हर तरफ कितनी करप्शन कितना भृष्टा चार फेला हुआ है अपनी कविताओ में इनके खिलाफ आवाज बुलंद नहीं कर सकती क्या आपका सहरा मिले तो जरू करूंगा मैडम लेकिन अफसूस तो यह है कि अपने उजाला अख़बार में जो आवाज बुलंद की गई है वो भी दबाए जा रही है क्या मतलब मतलब यह कि सेट धर्मदा करो वो आर्टिकल छपेंगे थैंकियो मैडम आपका बहुत बड़ा अपकार होगा अरे में सुमलकर बेटी संभाई करो जोट तो नहीं लगी नहीं ममें विजय यह मेरी बीटी है नेना यह तो देख नहीं सकती नाम रखा था नेना वो बच्पन में ही आखे खूब एथी मुझ पर तरस खाने के जरूत नहीं है मिस्टर विजय तरस से तो नाराज की है फ़ली है चलो ममी हाँ सबहल के उनका ब्याह करा दीजीने माडम आखे नहीं तो क्या हुआ बाकी सब कुछ है उनके पास रंग रूप है मां का इतना नाम है तौलत है इस्जत है कोई भी अच्छा सा लड़का राजी हो जाएगा यही तलाश है लड़का गरीब सही लेकिन शरीफ हो नई जिन्द मैं 20 लाग से मदब भी कर दूंगी मैं लेकिन वो शादी करें तो सिर्फ मेरी बेटी के लिए मेरी दौलत हासल करने के लिए नहीं मुझे यकीन है कोई नेक लड़का जरूर मिलेगा कई यह कैसे आना हुआ चीव मेरा बेटा चाहता है कि सुजाता के साथ उसका लगन चलत पहले आप लोग बतलाएए ना कि दहेज क्या होगा रोगा कितना देंगे जी मेरे अजीत के लिए तो प्रेम बाबू लड़की वाले अब तक चले आ रहे हैं 12-15 लाख देने के लिए तयार हैं 12-15 लाख हम कहां से लाएंगे उजड चुके हैं तो चलिए उजडने का कंसे इंग्लेंड से उचा है वह वही करेगा जो मैं चाहूंगा लेकिन भाई साथ सगय की वक्त तो आपने साथ लाख रुपई के मांग नहीं की थी क्यों करता उस वक्त तो आप लोग करोड़ पती थे दामाद को 15 लाख तो देहीं देते ना अब चलिए साथ लाख दे दिजि हैं ये किया कहते हैं आप वो तो चोरी हो गए लोग को कहते हैं कि उन्हें आपने दबा लिया हैं मैं कहता हूं ही र चोरी हो गया है यह कहानी तो आप दुनिया को सुनाइए प्रेम बाबू मैं तो आपका अपना हूं मुझसे कूछ छुपाते हैं अब बंद कीजिए वकवाज आप हद से गुजर रहे हैं अपने बंते हैं और मेरे ही कैरेक्टर पर शक करते हैं आप भड़किये मत साफ सुन लिजे अगर मेर लड़की ब्याहनी है तो साथ लाख भी देने पड़ेंगे वरना समझ जाई कि सगाई टूट गई अरे नहीं देनी है तुम जैसे नीच को बेटी ऐसा मत कहो जी भाई सगाई मत तोड़िये चार लोग जान चुके कि हमारी बेटी आपके घर की बहु मनीगी हमारे दिन पल लिइत कि अप्रवर्दीगार इनकी जान बक्ष दे दो जब जाहां के मालिक आप मेरी बात तो सुन सकते हैं ना डॉक्टर साब ये बोलती क्यों नहीं किसी जबरदस टेंशन या परिशानी की वज़े से सारे बदन पर फालिज कि रहा है मौट और जिंदगी भगवान के हाथ मेरे भाई मैं सिर्फ कोशिश कर सकता हूं ؇म दो तो आख को बच लेगे रोख क्यों रही है सिनाता नहीं बत रोख मेरे कारें बाबुजी की ये दशा हुई है सगाय तूटने के बाद आप में और जीना नहीं जाती भाईया क्या पागलों जिसी बात करते ही सुझाय अच्छे लगों की कमी है क्या तेरे लिए एक से पड़े हैं यहां यह तो अच्छा हो कि सिना जैसे आदमी की बहु बनने से तो बच गई यहां मैं किसी और की बहु न सुझाता है यहां तो रजीद तुझे मेरी कजम सुझाता है मैं कहीं और शादी करने की काबिल नहीं रही भाया नहीं रही मुझे माफ कर दो भाया मुझे माफ कर दो माफ कर का पर माफ कर बिए ते कर अब कर एद या जीड से होगा है शुकित तो तो पर चेम करोंगा कुछ हैं भले बज़ी आंको बेचना पड़े हैं कि एस ठीव घ्रत में अजीद से ही होगा कि वह बात किसी उमत बताना पापुजी की जो हालत है ना परिशानी की कोई भी बात उन तक नहीं पहुंचने चाहिए मां को भी मत बताना वह भी बहुत दुखी है कि तू फिकर मत करें तू फिकर मत करें तू नमस्कार मैटम आओ आओ बेटी बेटू कहो कैसे आना हुआ जी वो बोलो जी वो मैडम आप नियुजन कहा था कि नैना जी के लिए अगर कोई अच्छा मुनासिब लड़का मिल जाए तो आप 15-20 लाख रुपे की मदद कर सकती हैं हां जरूर करूंगी बशर्ते की लड़का आप पढ़ा लिखा और नेक हो मिला कोई जी मेरा ख्याल है शायद आपको अच्छा लगे तुम्हें पसंद है तो अच्छा ही होगा कौन है वो लड़का हां भई बताओ मैं मैडम तुम यह तो बहुत खुश्ची की बात है विजे चलो मुझे ले चलो प्रेपिता जी के पास मैं खुद उनसे उनका बेटा मांगूंगी अपनी बेटी के लिए नए मैडम मेरे बाबुजी को इस बात की खबर तक नहीं होने चाहिए मगर क्यों नहीं बाबुजी पर फालेज के रहा है मैडम हल ठीक नहीं है उन्हें किसी तरह का शौक देना जिन्दगी के लिए खत्रा है तो फिर कोई आखों वाली बहु धूंडो उनके लिए मेरे बाबुजी को गलत में समझी है मैडम नेत्रहीन लोगों से बड़ी हमधरती है लेकिन वो ये कभी गवारा नहीं करेंगे कि मैं आपकी बेटी से ब्या करके रुप्या वसूल करूं है किया सिर्फ रुप्यों के लिए तुमedo मेरी बेटी से शादी करना चाहते हो दोलत के लिए आपने बेचने को बेचने हो हां मैडम कुद को बेचने आया हो मगर दौन के लिए नहीं यहां के बेहन के लिए जैए अच्छे दिनों में बाबुजी ने उसकी सगाई कटी ध वही मेरे बिखने की क्रिमत मैडम पंदर भीस लाग नहीं सिर्फ साथ लाग बाबुजी नर्स कैसी लगी आपको अच्छी है न मुबारक हो बहु सर्टिफिकेट मिल गया तुम्हें अब बाबुजी को हमारी सेवा थोड़ी पसंद आईगी मां सिर्फ बहु की सेवा अभी तो ब्या भी नहीं और तुम इन्हें बहु कहने लगी मां कैसे ना कहूं बेटे उस दिन तो तुम्हारे बाबुजी ने इस बहु मान लिया था और फिर ब्या तो हुई जाएगा आज नहीं तो कल कल किसने देखा है मां आदमी सोचता कुछ है होता है कुछ और फिर तो संजोक कहे ले मां लेकिन बेटे तुम्हारे प्यामें अर्चन किस बात की यह राजी तुम राजी हम दोनों राजी नसीब भी राजी हो तब ना नसीब संजोग आज ये कैसी बाते कर रहे हो आप नहीं समझेंगी राता जी कल तक तो राधा थी तुम्हारे लिए आज क्या हो गया तुम्हें आज मैं अपने आने वाले कल की तैयारी कर रहा हूं राता जी मा इनसे अब ब्या करना मुंकिन नहीं मेरे लिए मगर क्यों आखिर हुआ क्या मा मुझे बाबुजी का इलाज कराना है इस घर का खर्चा भी चलाना है एक और मेंबर इस घर में आजा है मैं उसका बोज नहीं उठा सकता मा देख अपने वाबुजी की हालत तेरी बात सुनकर इन पर क्या बीट रही है कुछ देर पहले ये कितने खुश थे राधा के आने से अरे मुरक इनका आधा इलाज तो राधा है इसे जल्दी से ब्याकर घर लिया जवान बेटी घर में बैटी है और आप लोगों को भ़ू जाने के पड़ी है पहले बेटी पार लगाने के सोचो मां ये ठीक कहते हैं माजी पहले आप बेटी की सोची बाब जी अब सारी अर्चने दूर हो चुकी है वो सेना साब आज कलकता लोट रहे थे तो अचानक मुझे एरपोर्ट में मिल गए तो मैंने उन्हें बताया कि आ आपको अब आपकर देजिए इस शादी की इजाज़त देजी बाबुजी हम सबकी यह इच्छा है सुजाता की भी सेना सब मांग रहे है परस्ताव है जाहर किया अब हमारा अले रहना ठीक नहीं होगा बाबुजी आपसे बिंती है शादी क्लिए आंके देजिए पापुजी राध काफी हो चुकी है आई मैंको कर जोग देता हुआ है किस सोच में डूबे हो समझ में नहीं आरा कैसे बताओ आपको राधा जी छोड़ो यह जीवी राधा कहने लगे थे राधा ही कहते रहो लेकिन तुम यही कहना चाते हो ना कि पहले बाबुजी पूरी तरह से अच्छे हो जाए फिर शादी करोगे मैं तब तक इंतजार कर लूगी मगर सुनिये तो मुझे आपसे कुछ कहना है और वह बात बताना बहुत ज़रूरी हो गया ज़रूरी बात और सड़क पर रहीम चाचा आप और आटो पर हाँ और नहीं तो क्या सारे कुंबे का बोज अकेले विजय बबुवाई उठाएंगे क्या हमने भी ट्राइबिर शीख ली चलो बैठो दोनों को सेर करवाला आएं अरे नहीं मैं नहीं खबर आईए नहीं हमारी नजर सामने सड़क पे रहे अरे तु क्या होगी अबिटिया घर छोड़ देंगे आँ चलो उचक्के बैटलो रिक्षे में अच्छा विजय तल मिलेंगे देखिए आयो शर्दादेवी चलो उसे आले ने तो ममी मेरी बड़ी आर्जु है कि वो मेरे शादी में जरूर शामिल हो कौन है ये वो नैनकी हाँ सहिली बेहनों जैसा प्यार है दोनों में जड़े अब तक आई क्यों नहीं भारी मैडम मुझे ये मंगल सुत्र खरी देंगे देर हो गई मैंने सोचा बहले कोट मैरे जो लेकिन दुलही राज्या जोग गई न वीचे को देखकर तुमने कभी सोचा भी नहीं होगा कि तुम्हारी ओफिस का साथी तुम्हारी सहिली का जुवन साथी बनेगा आओ वीचे आप अपना अंग उठा यहां लगाए या राधा यह सुहाग माला वीचे को देदू वीचे राधा का और मान है कि इसकी आखों के सामने तुम यह सुहाग माला नेना की गली में डालू एना राधा जी राधा कारमान पूरा करू वीचे अब आप हमारी कारवाई पूरी किजिए मिस्टर विजय रजिस्टर पर आपके दस्तखत अब तक बाकी हैं प्राधा वो कैसे लग रहे हैं बोलना मैं उन्हें तेरी आंखों से देखना चाहते हो वो तुछ पसंद है ना हाँ तब तो मैं बहुत खुश हूँ मुझे इसा ही वर चाहिए था जो मेरी जान से जादा प्यारे सहीलो का भी भाई तू खुश है ना बहुत आसो खुशी से दिल भराया नैना कभी सोचा भी न था कि ऐसी खुशी मिलेगी बहुत खुश हूँ मैं तर कहूँ क्या किसी से कि आखे चलकने लगी एखुशी से खुशी का है मा का मगर क्या करूँ मैं नहीं अज कोई खुशी का कराना मेरे आसो खुशी का है मा का मगर क्या करूँ मैं नहीं अज कोई खुशी का कराना मेरे आसो खुशी का मुस्कुराना मेरे आसो खुशी का मुस्कुराना है निए मुशकिल से बरे शान कितना है निए मुशकिल से बरे शान कितना निवाही बदलना है आसान किलना जलालों कोई खुब सूरत बहाना मेरे आशों सितनों मुस्कुराना मेरे आशों सितनों मुस्कुराना किसी ने कहा था किसी से न कहना किसी ने कहा था किसी से न कहना जबी छोटे थे पर तो खामोश रहे न मेरे आशों सितनों मुस्कुराना मेरे आशों सितनों मुस्कुराना जबी आशों सितनों मुस्कुराना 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 मगर क्या करूँ मैं खुशी का मा का मगर क्या करूँ मैं नहीं याद सोई खुशी का परोना मेरी आसों सित्रो मुसकुराना मेरी आसोस नितलू मुश्कुराना तो रिखात अलिट अलाक की लोगलान है आन्पागणा प्रिया निवार्ण व्यार्णिदित अलाक कि अले कि अलम उत्युकत सक गले का एए आ यह संतर है रहेव कि अचा अले कि अपने नसीब से ऐसी उम्मिद नहीं थी मुझे कि मेरे अपने बेहन की शादी की ख़बर मुझे गैरों से मिले मुझे मुझे ख़बर क्यों नहीं दी गई रहीं चाचा हाँ ख़बर देने कहां जाते बेटे अपने घराने के दुश्मन उस धरमदास के यहां आज कल वहीं दैते हो ना बेटे रहीं चाचा हाँ कि मैं करेगा कर रहा है कन्यादान कौन करेगा कि सर्व मंगल मंगल ये शिवे सर्वाद इसाद के शरन्ये त्रम्ब के या कन्यादान कर रहे है कि बाबुजी का है फालिच में है कि कब से कई दिनों से का बाबुजी किस अश्पता लोग घर में है हाँ बिटे डॉक्तर ने का है कि उन्हें हर परिशानी और गुस्टे से दूर रखा जाए तुला दुलन को आश्रवात तीचे जी आप बेटी की चिंता बिलकुर मत कीजिए बाबुजी मैं आपसे वादा करता हूं इसे इतना सुक्त दूंगा कि ये जिन्दगी भर आप लोगों की कमी महसूस नहीं करेगी बाबुजी इस हालत में छोड़कर जाने को जी नहीं करता जी नहीं करता बाबुजी तुम इंकी चिंता मत का सुनाता मैं जूना मैं तुस्से वादा करता हूं बाबुजी ठीक होकर बहुत जल्ड कलकत्ते में तेरा सुक देखने आएंगे ये ना चलो बीटी चलो पाबुजी मत रो बीटी यही औरत का नसीब है एक प्यार भरा घर छोड़की नया घराना बसाना पड़ता है आए चलो रहीम जा जाए चलो जा बेटे जाए वो चलो सुजवादा सुजवादा बस्तोप भी झाल माँ मैं यह पैसे सुझता कि शादी के लिए लायत हुआ बाबुजी के इलाज के तुचिनता मत करना मा मैं हूँ ना मैं इलाज करा हूँगा तो इस हराम की कमाई से बाबुची का इलाज कराएगा ले जाए रुपए और पढ़ा रहे उस धरमदास के चन्नों में आव यहां बैठ जाओ रात के नो बच चुके हैं हमें चलो वो तुम जाना हो मेरे लिए तु दिन और रात एक समान है तुम पास हो तो चला दूर हो तो अंधेर हो सुबह होते ही आ जाओंगा न अब जाने रोज रोज चले जते हो आज रात यहां राजाओ ना प्लीज नैना मेरी मजबूरी को समझो ना बाबुजी के हालत तो तुम जानती हो वो मेरी रहा देखा करते हैं उनकी देखवाल के लिए मुझे रात को घर लोटना ही पड़ता है तो फिर मुझे वहां क्यों नहीं लेचलते बड़ा आर्मान ह किस सुर्जी की चरंड़ छो सको मैं अब तक उन्हें बता नहीं पाया है कि मैंने तुम से शादी कर लिया है उनकी हालत वैसे ही नाजुक है थोड़ी सी समझ जाए तुम्हें सब कुछ बता दूँगा फिर मैं तुम्हां सद्राब भी गुजार सकोंगा जाने कब जाकेंगे मेरे नसिप मुझी जाने तो जाने के कुछ ने रिना सुनो क्या बात है पतने से विद्धा लेने का तरीका यही होता है क्या तो फिल कौन सा तरीका हा ठीक ही तो है तुम्हें भी होटल से काम लिया गुड़नेट कहकर गुड़नेट रादा जी आपके लिए फोन है किसका मैडम के बंगले से आया है हलो राधा तुम इतना वदल क्यों गई हो नहीं तो नैना कहां बदली तो मेरे घर आना क्यों छोड़ दिया है मेरी शादी करे सब्ष में आई थी उसके बाद ना तुम्हें छो सकी ना तुम्हारी आवास सुनी चुपके हो बताओ ना क्या कुसूर की है मैंने जो तुम मुझसे दूर रहने लगी हो आजकल मेरे सरक्काम बहुत है तुम बहाने मत बनाओ फॉरण आजाओ फुरसत मिलते ही आ जाओंगी नैना नहीं तुम्हें अभी आना होगा मेरी मेरी तब यह ठीक नहीं है तु आ गई राधा अरे कैसे जान गई तू हावा के जोंके नहीं तेरी महग पहुंचा दी जूटी कहीं की फोन पे डरा दिया कि बीमार है तू तो यहां भली चंगे बैठी है फिर क्यों बुलाया मुझे और किसको बुलाओ तेरे सिवह है कौन जिसके साथ अपने दुख तरपांड सको क्या तू और विजय अब तक हारता मैं वह भागन हो जो सुहागन तो बन गए लेकिन सुहागरा अब तक नसीब नहीं हुई मैं सोच भी नहीं सकती थी कि तुम इतने घटिया आदमी निकलोगे एक अंधी लड़की की बेबसी का फाइदा उठाओगे तुमने नैना के लिए नहीं उसकी दौनत के लिए उससे शादी की है नहीं रादा, मैं दौनत का लोबी नहीं मैंने शद्दा देवी से उतनी रुपे लिए जितने मेरी बहन के हाथ पिले करने के लिए ज़रूरी थे उसके ससूर साथ लाग मंग रहे थे उस दिन तो तुम बाबुची से कह रहे थे कि उन्हें रुपे नहीं चाहिए बेहन की जिन्दगी बचाने के लिए जूट बोलना पड़ा मुझी शादी भी करनी पड़ी लेकिन भगवान जानता है कि मैंने वो रुपे कर्ज के तौर पे लिए एक दिन मैं ज़रू वापस कर दूगा बेहन की जिन्दगी तो बचा ली लेकिन नैना की जिन्दगी अब उसका क्या होगा पती का फर्स पूरा करूंगा मैं औरत के गले में मंगल सूत्र डाल देने से वो फर्स पूरा नहीं होता विजय पत्नी के अर्मान तभी पूरे होते हैं जब पती की बाहें उसके गले का हार बने पती का प्यार मिले उसे मैं उसे प्यार भी देना चाहता हो राता लेकिन क्या करूं दिल से मजबूर हूं मैं पहला प्यार बुलायनी भूलता मुझसे क्या तुम अब तक नहीं विजय यह गलत है अब मेरा ख्याल दिल में लाना भी तुम्हारे लिए पाप है यह ऐसा पाप है जिस पर इंसान का कोई क्या तुम बोला सक्यों मुझे नैना की दुख का कारण मुझे मत बनाव विजय मैं उसके लिए अपनी जान भी दे सकती हूं कि उसमें दिल्चस्पी तो लो वो मुझे बहुत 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 लड़की है उसे सुख दोगे तो इतना सुख पाऊगे कि कि जीवन स्वार्ग बन जाएगा तुम्हारे लिए अब तो यही एक रास्ता है सुख देकर सुखी होना सीख लूँ मैं समझा लूँगा अपने दिल को लेकिन तब तक नैना को सबर करना पड़ेगा इलायजी की शाधी हुई मेरी बरबादी कौन है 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 आप लोग फिर आगे अब किस लिए काटने के लिए ऐसा घजम मत कीजिएगा अभी तो मेरे हाथ भी पीले नहीं हुए लंगोड धारी कुआ रहा यूव और कुआ रहा ही मरेगा साले हमारे साथ दोगला पन किया तूने फिर से खबर छापी नहीं मेरे नहीं विश्वास कीजिए उसरा नरेश उसे चापने का दोशी मैं नहीं हूँ तो फिर कौन है राधा आप जैसे सादू जन इस संसार में क्या महाम कारे कर रहे हैं वो सबकी रिपोर्ट लाती है राधा बेन रोको रोको य्जवी य्जवी य्जOOOO ů्जवी य्जवी कि अज़िए कि अज़िए जवानी है कि सर से पाउं तक हतोड़ा ही हतोड़ा मैंने तुझ से कहा था ना कि अगर तुने हमारे के खिलाफ निखना बन नहीं किया तो मेरे मुझ टंडे तुझे उठाओ कर ले जाएंगी और उसके बाद बारी बारी नहीं तो यह यतीम बच्चों के नाजास बाप तुम हो जाए हाथोड़ा अब हाथोड़ा नहीं तुम खोड़ा है मखोड़ा के आए होड़ा करे वह गलुक हाँ कई खोड़ा आप जये रदाजी मने बडलुगन कुटो से आप जये जये प्रवी ने तुमको बचा है यही तो ताजुप की बात है रवी भी धरमदास का आदमी है मगर मेरी खातिर उसने अपने ही आदमियों से मार पीट की उसका खुन पुकार उठा होगा वह तो अभी भी यह समझता कि तुम उसके भाई की वह तुम्हारी पेश्टी कैसे देख सकता था कि वैसे एक तरह से अच्छा ही हुआ कि वो लोग मुझे उठा के ले गए अब पता चल गया है कि डोंगरी पर उनका एक और अड़ा भी है अब यह पता करना है कि वहां क्या कारोबार चलता है मैं पता करूंगा अब तुम्हें वहां जाने की ज़रूत नहीं है अब उस छ जंदा छोड़ दिया तो वह धरमदास के सामने मेरी पोल खोल देगा अंधेरा बढ़ जाए तो उसकी लाश को बहां खेंग देना है कि अ कि आप कि आप कि आप कि आप तो अल्डरा का वी पर्चूका हुच जो उसके खड़िया करनी करनी दिया रखी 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 आज में उसके तरखीया करदूगा हाँ हुई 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 है सबस्टे त्टचल पो पर दो कि लिए चाहिं का अगे आ मैं बोलन्ड? जुनर साले को बोलो, हाँ कि इस तरह भारा है कि अपर अपर कि अपर करें तुम्हें बहुत जल्द हो शाजाए तब तक शायद दर्वाज भी खुल चुका होगा फॉरम भाग ले मेरे भाई विज्ए के वाई तो भाई तो भाई तो भाई तो अब अब बताओ भी कहा है भाई यह रोज जानी कहा रहता है रात को देर से लोटता है, मगर आज तो भाईया, कहा है वो, तु कुछ जानता है, बोलना, कहा है विजे, कुछ गुंड़े मुझे जबरदस्ती पकड़ कर ले गए, शायद मुझे बचाने के लिए विजे भाईया भी वहाँ पहुचा और, तो तेरे साथ क्यों नहीं लोट अगर मेरे बेटे को कुछ हो गया ला, तो मैं तुझे जिस्दगी पर बाब नहीं करूगी, जिस्दगी पर बाब नहीं करूगी, जिस्दगी पर बाब नहीं करूगी, चला जा, दूलो जो मेरी नजरसे, मा, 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 मुझे समझने के कोशिश करो, मा, मुझे समझने के भाईया भाईया तुम आ गए शुक्रे तुम भी वहां से बच निकले यह ले तरह कोट अरे यह खुन कैसा मामूल इसा गाऊ है अंधेरे में बैचारे का निशाना चूग गया कूली बदन से चूग के निकल गई यह ले अजा मेरे भाई मेरे लिए तुम अपनी जान देरेते भाई अब तो धरमदास का साथ छोड़ते मेरे भाई भाई अब वक्त आ गया है कि मैं तुम्हें सब कुछ बता दो क्या बक्ते हो बंग पिया हो क्या तुम तुमने यह सोचा भी कैसा कि मैं अपनी बेटी तुम जैसे चालू आदमी के पले बांदूगा क्यों नहीं बांद सकते उस बेटी के मां को भी तो तुम जैसे माचालू के बांदे गया था अरे उसकी मां के बाद से जाने में गलती हो गी थी लेकिन मैं यह गलती हर्गस नहीं करने वाला मैं अपनी बेटी की शादी एक पड़े लेखे शरीफ लड़ है शहर में सासूर जी चुप करो अर्श कर रहा हूं कोई आरा है तुम मुझे जिन्दा देखकर बड़ी हैरत हो रही होगी ला तुमको जिन्दा देखकर हाँ सेट जी कलिनों ने अपने गुंडों के साथ मिलकर मेरी जान नेनी की कोशिश की और यह वहीं गुंडे थे जि मेरे आदमें नहीं थे उस दिन तुमारी गाड़ी नहीं रोकी थे गुंडों ने मैं नहीं लाला उनके साथ अरे वो सब एक चक्मा ना सेट जी आपकी आखों में धूल जोक कर आपका हीरो का हार उडाने के लिए तो यह जोक रहा है तुमारी आखों के अंदर एक तरफ त दफिता सब्सक्राइब्सिक्त्राइब्स ब्लेके जानता कुछ टीए बिल्कुल नहीं जानता था अच्छी तरह से जानता था यह अखबर का जासूस है उज़ory और शाब कर सकता हुं दूरब जी कौन है यह जोकर उजाला अखबार का एडिटर है नमस्कार क्या मौके पर आए आप बताए आप पी बताएं सिर्जी को मैं बला उजाला अखबार का अदमी हूं क्या आदमी तो आप हैं लेकिन उजाला के नहीं वैसे आपका शुब नाम जी मुझा यह सब पहले यह बतो पहला नहीं जाता वो उजाला प्रकाशन बेच कर रिटायर होना चाहती है अगर आप खरीदना चाहें तो मैं सौदा सस्ते में पटा सकता हूं जरूर खरीदिये सेट जी फिर आपके खिलाफ उस अखबार में कुछ नहीं चपेगा आजी हम अखबार वाले चाहें तो क्या नहीं कर सकते हैं आप तो जानते हैं आपकी हराम की कमाई को हम हलाल की कमाई सावित कर देंगे आपके जुए खानें को मंदिर बना देंगे और आप दोनों धुरंदरों को कर देंगे मतलब धर्मात में सावित कर देंगे और क्या है खास लेट मैं नहाए वह चुछ उंदर काई तु हम दोनों का मजाग तो नहीं उड़ा रहा है नाए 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 कैसी बाते कर रहे हैं उस्ता नरेश मैं आपका मजाग उड़ाओं तो आप मेरी गर्दन उड़ा देना है सेड़ी मेरी बात का विश्वास कीजिए इस सौधे से आपको बहुत लाब होगा ठीक है ठीक है शर्दा देवी से बातचीत करो हर सो उनके बंगले पर उजाला प्रकाशन का रजट जैनती समारो है तो देवी का आगरा है कि आप अवश्य पधार बाकी बाते वही ते हो है तेंक यू थेंक यू इंडीड अरे प्रेम बाबु आ गया है तो तो कह रहा था कि यह पार्टी सिर्फ हमारे लिए लेकन खास मेहमान तो यह पंग है यह पंगा क्यों दिया गया है यह पार्टी खतम होने से पहले आप दोनों जान जाएंगे थोड़ा धीर रखी आप म सद्धादीवी जी है हमारे उजाला पब्लिकेशन की मालकिन अब आपकी तबियत केसी है विजे पहले से बहतर है भगवान करें जिस मकसद से आपने यह पार्टी दी है आज वो चमतकार भी हो जाए लीजिए जोश नहीं विस्की बॉल विस्की यह कैसी ठंडी पार्टी ह मैं तो सोच रहा था कि हथोड़ा होगी हथोड़ा आजी हथोड़े भी पढ़ेंगे थोड़ा पार्टी को आगे चलने दीजिए पार्टी में जाने से पहले इसे पहन दो धरमदास सेट वो अंदी के साथ वो लॉंडिया देख यह वही है जिसने उजाला अखवार में हमारे खिलाफ जहर उगला था यह क्या माच रहा है पार्टी हमारे लिए गई है और हमारी दुश्मिनों को यहां बला गया है अरे तो किस बात की सेट जी आपका रक्षक भी तो फान पड़ा इस पार्टी में आपकी सुपुत्री के साथ लगता डैड़ी लेली यह हार तुमारे हाथ कैसी लगा सौबाग गीस डैडी तुम्की प्रोव लेली हर उतर फर्ण दिल दे मगर क्यों डैडी हाँ मगर क्यों डैडी इसके गले में कोई चोरी का हार तो है लिए इस सीटी क्यों गुल है शुटा आज इस पार्टी में कुछ चीजे जबा होगी वो अपंग चारिटोबल ट्रस्ट को भीट कर दी जाएगी आप सब सभी दरख्वास्त हैं कि आप दिल खोल कर इस नेक काम में अपना से होग दें क्यों मैम साब क्या ख्याल है देदे सहीं कर दे हार निलाम करना चाहो तो कर दो तुम हूं मालिक क्या पक्तियो मालक मैं हूं जीजी है अब मैं हूं सेड़ जी वो उस दिल आपने पटाने का पर्मिट दिया था तो तुम अपनी जबान बंत रखो समझे हार दो हार दो मैं कहता हूं एक तो बगार पूछे विहार पैन कर चलिया ही और उपर से निलाम करना चाहती है जिलो पर इसमें अब आई लोगों की सेवा में हाजर है सबसे पहले इसे निलाम किया जाओ चिलम जैसा मूझ खोल कर क्या देख रहे हो गोंगा बसंद जाओ अपनी लॉंडियों को पकड़ कर लाओ वरना इतना कीमती हार हाथ निकल देगा भाई सांब यहार बहुत कीमती है इस करोड का है अरे खुद ही देख लो यह क्या बकवास कर दी तुने हरामजद है काट कर दूआ अरे काटने की बात तो बाद में देखेंगे अभी पकड़ के दिखा रही मैं इसक्यूज मी धरमदास जी वह आब नूर हीरों का हार भी 10 करोड रुपएगा था कहीं वहीं हार आपकी बेटी के गले में तो नहीं नहीं वहार बहुत ही मामुली सा हर है बहुत ही मामूली जा शर्फ एक लाक रुपर का है फिर भी भाईयो ये हार इस सुन्दरी के गले तक पहुंचकर करूरों को लगता है इस हार का कारीगर कौन है ये तो सिर्थ धरमदासी जाने लेकिन ये सुन्दरी सेड़ जी की कारीगरी है लगाई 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 छेया कि भाईयो वरना यहार पिछा सबार चला जाएगा वर ये अधर है और दो गौन चाना एगर जाना गणारीगर कैसे चूड़तक्तियों बापका माल जो है को एकला ये वाला बोलो बोलो भाईयों 7 लक है वी ऽॉल तो लग है पर एकलो पहिया अधिन लग है कि पांच लाप है कोई पांच लाग से आगे बढ़ने वाला है कोई माई का लाल जो से घरमदास को पचाल सके कोई नहीं पांच लाग एक पांच लाग दो नहींक लगूर करे में इसका करे में का वste कि नहीं में आख לפे चावर के बाप जयाब कि President Hill Senior धली। एक टाश्मा, जली बने तुम लिपने कर शाज़! भुपू कर दो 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 कि तलाशी होगी कोई बहार नहीं जाएगा खवरा मत तलाशी होगी बहुद जल मिल जाएगा तैड़ी कहीं नजर नहीं आ रहे हैं अनधेरे में खर चले जहांगे तुम भी चलो वो मुझे छोड़कर कभी नहीं जाएंगे जाने की एक वज़ा है आव मेरे साथ पता करो हार मिल गए है कि नहीं मिलना है तो मिल जाएगा बाबुजी, आपको जबान मिल गई, मुझे दो जहान की दौलत मिल गई, बस नैना, तुम्हारे सामने विजय के बाबुजी है बहु, तुम इतने दिन हमें कैसे भूल गई बहु भूली कहा बाबुजी, आपके चरण छूने के सोभागी को तरज रही थी आशिर्वात दीजे जी जे रहो, बेटी बेटे, बहुत कुछ बताना है बाबुजी, आप घर चली मैं आपको सब बता दूँगा लेना, मैं बाबुजी को घर छोड़के आता हूँ अच्छा, फिर लोटेंगे ना, हाँ, जरूर लोटेंगा पैथा उफ, शुकरा गाइब नहीं हुआ ललिता के घरे में जुरूब नकली हा रहा होगा क्या हो रहा है धरन दाथ तो ये है आपका धरम भगवान की मुर्ति के आड में चोरी का माल चुपा रखा है नहीं, ये चोरी का माल नहीं है, ये मेरा है आँ, तो अभी पता चल जाएगा अरे ललिता, अरे ललिता, अरे दोंड करी तो क्या बात है रवी क्या व्यूंच को फोन करने प्लीज व्यूंच को मत बाबुजी करेंगे प्रेम बाबु को नी का बेटा हुमें यहीं है असलिए आपने उगीरें आखिर यह हमें मिली गये आप हमारे घराने की खुई हुई खुशिया भी वाफिस लटाएंगी बाबुजी बस दुख है तो इस बात का केहने पाने की कोशिश में मुझे अपने माता पिता का विश्वास खुणा पड़ा बाबुजी इन हीरों तक पहुँचने के लिए मैंने आपसे नाफ फर्मानी की आपके दुश् मनों से जा मिला आपके दिल दूखाया मुझे माफ कर दीज अव मुझे माफ कall दीजए अरबेटा माफी तोlli हमें तुम से मांगनी चाहिए जो हमने तुम्हें गलत समझा ह। हम तु यही समझे थे कि धरमधास की बेटी के इश्क में तुम इंसे जा तो पहले यह बताई है कि उस पार्टी में वो नकली हार आपने नहीं उड़ाया तो फिर किसने उड़ाया अजी उसी अथाड़े के बच्चे दुरलब ने हार शायद मेरे लिए लए होंगे आगे तो कुछ बोलो ना तुम्हारे लिए राधाने मुझे अपने हाथों से सजाये है मगर मैंने यह हार खुद पहन लिया अच्छी लग रहे हो ना हुआ है सच मच यह क्या हों किया जाते हो खुल के बोलो ना कैसी लग रहे हो मैं अज ऑ्तौराओ ऩर आओ यहां लाओ यहां लिएफ तो जाओ रुआ यहां पश्छी बोलो अज़े हो पुल के अ वगे लिएए़े है कि अज़े खुआ हो उप यहां पर दो जब पया जब दो यहां पुल यह क्यो हो रदा, यह क्यो हो रदा? आके खोलो रदा! रदा, नहीं तुम्हे कॉले तुम्हे जीनी से कूंगा! लगे, लगे बना लगे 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 में लगे स्थार zostं़ लगे सर आवangesड़ शरा ओ तॉई ठॉबंप्हा अब आग और अ ब्सकत अचाओ ए वा दो ए उन्हें पृघँ तर नहीं, बाराइ! वाराइ! झाराइ! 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 है कि उड़र है यह कि तरखए यह कि मानुख कि अबना जूदा टो गूयरे हातों नहीं तोड़ा तो रावी मेरा नहीं बम्हारी फीचbenक, घ्सक्टाझ अजडान रभाट इसल Garlic हीचुन कर दो, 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 क कर दो बता कहा है वो हार मुझे नहीं मालूम अभी उस अंदी के गले में था पता कहा चुपाया तुने हार मैंने नहीं चुपाया कि दो पाइड पाइड गया हार राख प्ट कुपाया हार यह स्वाँ पाइड प्सके पाइड प्सके दो काया हाँ खलाव टूझ कि अधिया पर दोड़ा यह राम पूरी चाकु देख रही हो जब यह अंदर जाता है तो अंतनिया बाहर निकलाती है को में अधिया थारा इतर। ग्रतार कर लो इंसब को नए विशी वापिट उसमाली अभी दॉट्र लाइए नए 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 मैं यही हूँ तुमारे पास तुम भी मेरे पास हो मैं जारी हूँ आप तुम मेरे पास हो इसे नहीं कहत लगा मुझे छोड़ तो मज़ा मेरी बच्ची में दल्कुल एके लिए रह जाओंगी बुड़ा पर में दल्कुल एके लिए आप कीली कहा प्रादा like तुमघे लेंकि मेरे जगा तुम्हां इलीए प्राइन प्राइभ тоже दियुक्त अशनि अश्क आप अश्क करण भी किरें तुछ िडीसी तुझ्यार का लुस्त आ हना ये कॉद्डि मार्ने को पर मेरे लिए जीना होगा ये खी है तुझे जीना होगा तेरी आंखों में सदा जीना गिरता अपना सुहाग तुझे सुपकर तेरी नजरों से मैं सदा देखूं क्योंने अपना हाद दो नना? नना? मैं जाने से पहले ये सुहाग मला तुझे जाने सुहाग के गले में चुना जाती हो ये तु क्या कह ली मेरी बच्ची? सुहाग ने जीते जी अपना सुहाग किसी और को नहीं सुपकर करती है इस वबे मेरे आत्मा को शांती मिलेगी मा इस सुहाग मला पर नादा का ही अदिकार है नहीं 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 इसे पहना सुना ये ये सुहाग मला उसे पहना ये तुम क्या क्यारी हो नहीं मैं ये क्रिच्च पुरी करो नहीं सुप बहुत कमे मेरे बादाना मेरे बादाना लादा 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 अब कौन सा पेंतरा खेलने वाले आप अंकल जी अरे भई खुद मेरे साथ आपके रवी ने धोबी पचाड खेला है कहा कि मैं बाकी का जीवन तीर स्थानों में जाकर जाड़ू लगाऊं अंकल स्वर्ग में अगर एडवांस बुकिंग करानी है तो अपने तमाम करमों का वही खाता इसी धर्ती पर ठीक करना होगा इसलिए तो बेटा मैं अपने पापों की सारी कमाई को दान करके जा रहा हूं तीर्थ यात्रा के लिए और अब तो मेरी बेटी भी इस घराने की बहु बन गई है भगवान करें सदा बना रहे ये घराना हरे राब हरे कृष्णा हरे राब हरे कृष्णा हरे कृष्णा सितम हम पे कर ले सितम गर जमाना सलामत रहेगा ये घर ये घराना कर दो कर दो